हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब? तो चलो जल्दी से अगला चैप्टर आपका इकोलॉजी का पहला chapter which is organism and population, उसका क्वेश्चन प्रैक्टिस हम लोग शुरू करते हैं। आप जानते हैं कि किस तरीके से ये पूरा पैटर्न चलने वाला है। हमको पहले आ, कुछ टॉपिक वाइज क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जिसमें हमें पता चलेगा टॉपिक कितना स्ट्रॉन्ग है ना। गलती अपने मिस्टेक नोटबुक में लिखते चलेंगे और कोशिश करेंगे कि गलतियां मिनिमम कर सकें। एक बार टॉपिक क्लियर हो जाए फिर पूरे चैप्टर का हम प्रैक्टिस कर सकते हैं एग्जाम ड्रिल से, वो आपका होमवर्क होता है। और तीसरी चीज़ जो हम लोग करते हैं वो है पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर, ताकि हम एनसीईआरटी के बैक क्वेश्चंस भी कर लें और हमें प्रीवियस क्वेश्चंस के पैटर्न के बारे में भी समझ में आता जाए कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो हम शुरू कर रहे हैं chapter organism and population. Of course सबसे पहले हम लोग topic wise multiple choice question करेंगे, आप देख सकते हैं। तो topic wise multiple choice question में पहला टॉपिक आपके पास आता है ऑर्गेनिज्म एंड इट्स एनवायरनमेंट, जिसको लेकर ऑलरेडी बहुत कंफ्यूजन है क्योंकि न्यू एनसीईआरटी से इसको हटा दिया और एनटीए के जो रिवाइज्ड सिलेबस हमारे पास आया उसमें ये है, ये तो हम इसको पढ़ेंगे ज़रूर, हम इसको छोड़ेंगे नहीं, है ना। तो अब मैंने आउट ऑफ एनसीईआरटी यहाँ लिखा हुआ है क्योंकि जो क्वेश्चन बैंक आपको प्रोवाइडेड है उसमें जो कुछ भी नहीं एनसीईआरटी में नहीं है उसको हमने आउट ऑफ एनसीईआरटी में रख दिया। लेकिन अब ये न्यू एनटीए के सिलेबस में है तो पूरा ध्यान देना है इस टॉपिक, छोड़ना नहीं है इसको। ठीक है, चलो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन हमें? Highest level of biological hierarchy in the given option. जब अपने इकोलॉजिकल हायरार्की के बारे में पढ़ते हैं बेटा, सबसे बेसिक लेवल, सबसे छोटी यूनिट हमारे पास होती है स्पीशीज। हम लोग वहीं से शुरू करते हैं कि एक स्पीशीज के एक इंडिविजुअल की बात करें, एक ऑर्गेनिज्म की बात करें, तो ऑर्गेनिज्म से बनता है population, group of members of the same species से बनती है population. Population से हम लोग जाते हैं किस पे? कम्युनिटी। अलग अलग स्पीशीज की population जुड़ती है तो कम्युनिटी। कम्युनिटी से हम जाते हैं इकोसिस्टम पे, जहां पर हम लिविंग और नॉन लिविंग के बीच का इंटरेक्शन पढ़ते हैं। इकोसिस्टम से लैंडस्केप, जिसको जनरली स्किप कर दिया जाता है, तो हम बायोम पे जाते हैं और बायोस्फीयर पे जाते हैं। एनसीईआरटी की बात करूँ तो एनसीईआरटी बोलती है ऑर्गेनिज्म, ठीक है, population, कम्युनिटी, बायोम, वो चार ही सिर्फ लेवल्स के बारे में बात करती है, organism, population, community, biome, bio. पर आप सारे लेवल जानते हो, आपसे सबसे हाईएस्ट लेवल पूछ रहे हैं। वैसे सबसे हाईएस्ट लेवल बायोस्फीयर होता है, पर एनसीईआरटी के लिए तो फिर हाईएस्ट अपने आप बायोम हो गया ना, तो आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू। अच्छा, ecology is the branch of biology which deals with interaction between. हम जब हम इकोलॉजी की डेफिनेशन की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि इस इस biology की ब्रांच में you study the relationship among organism, आपस में कैसे हैं, एंड ऑर्गेनिज्म एंड एनवायरनमेंट, दोनों चीजें इकोलॉजी में आती हैं। तो सिर्फ ऑर्गेनिज्म ओनली नहीं होगा, सिर्फ ह्यूमन की बात करें ऐसा तो है ही नहीं, आपस में ऑर्गेनिज्म का रिश्ता कैसे है, रिलेशन कैसे है और एनवायरनमेंट के साथ कैसे है, ये दोनों चीजें हम इकोलॉजी में स्टडी करते हैं। आंसर होगा ए। मैंने यहाँ एबीसीडी में लिखा ना, हाँ ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। अगर मैं इकोलॉजिकल हायरार्की की बात करूँ तो आपको सीक्वेंस बताना है जिसके बारे में मैं अभी आपसे बात कर रही थी। तो हम लोग एक स्पीशीज के एक ऑर्गेनिज्म की बात करें, है ना, तो वो पर्टिकुलर स्पीशीज का एक ऑर्गेनिज्म जब जुड़ जाएगा, group of organism from one species, वो मिलकर एक population बनाएगा।
population, अलग अलग population, अगर अलग अलग स्पीशीज के अलग अलग population को मैं ज्वाइन कर लूँ कि अच्छा ये प्लांट की एक स्पीशीज ले ली, एक एनिमल की ले ली, एक बैक्टीरिया की ले लिया, वो अलग अलग जो population है वो मिलकर कम्युनिटी बनाते हैं। लेकिन अभी तक सब लिविंग है। जब मैं लिविंग और नॉन लिविंग ले लेती हूँ वो इकोसिस्टम में आ जाता है। इकोसिस्टम से बड़ा बायोम होता है, पर्टिकुलर क्लाइमेट चेंजेस के अकॉर्डिंग हम लोग अलग अलग बायोम्स डिसाइड करते हैं। और सबसे बड़ा अगर मैं पूरी अर्थ को कंसिडर करती हूँ उसे हम बायोस्फीयर कहते हैं, है ना। तो लार्जेस्ट में बायोस्फीयर चला जाता है। तो आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, बी। कॉन्सेप्ट क्लियर है तो हम बहुत जल्दी ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, बी। देखो यहाँ पर देखो आप कैसे ढूंढोगे, बायोस्फीयर सबसे बड़ा है तो वो बीच में तो कहीं नहीं आ सकता है ना, पूरी अर्थ को आप बायोस्फीयर बोलते हो, तो ये दोनों एलिमिनेट हो गए। रहा ये और ये ऑप्शन, तो बस फर्क सिर्फ इतना था, यहाँ population के बाद स्पीशीज आ, but this is more correct, answer B होगा, है ना। एक स्पीशीज का एक organism है और उस, उनके, उनके जुड़ने से group of members of same species from a particular area एक population बनती है। तो दिस इज मोर बेटर या करेक्ट आंसर बी होगा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर फोर, ये इकोलॉजी टर्म किसने दिया था, अर्नस्ट हैकल ने। कुछ चीजें याद रखना, जैसे father of Indian ecology Ramdev Mishra, father of ecology E P Odum, ये टर्म किसने दिया था, अर्नस्ट हैकल। वैसे ये टर्म इकोसिस्टम किसने दिया था, टेंसले। ये सारी चीजें हमें कुछ कुछ साइंटिस्ट के नेम तो अच्छे से एकदम याद होने चाहिए, ठीक है। तो इकोलॉजी टर्म अर्नस्ट हैकल ने दिया था, ये बात आप याद रखेंगे, आंसर होगा ए। मिश्रा ने तो फादर ऑफ इकोलॉजी बोलते हैं उनको, है ना, और इनका नाम हमने यहाँ इस चैप्टर में नहीं पढ़ा है डेट्स का। आगे देखो क्वेश्चन नंबर फाइव, कम्युनिटी की बात करें। कम्युनिटी क्या है मैं आपको बता चुकी हूँ, लिविंग मेंबर्स लेकिन अलग अलग population, एक बैक्टीरिया के लिए लिए, एक प्लांट के लिए लिए, एक एनिमल के लिए लिया, मैं अलग अलग स्पीशीज की बात कर रही हूँ। आप अपनी कम्युनिटी देखो, हर कास्ट के इंसान रह रहे हैं, वैसी होती है कम्युनिटी। तो community is the group of independent interacting population of same species, नहीं नहीं, वो तो फिर अलग अलग, मान लो अगर मैं सिर्फ एक स्पीशीज होमोसेपियंस की बात करूँ, अच्छा कुछ होमोसेपियंस यहाँ दुर्गा कॉलोनी में रह रहे हैं, कहीं कुछ किसी और कॉलोनी में रह रहे हैं, अब वो डीम population है, वो सिस्टर्स population है, वो कम्युनिटी नहीं है। कम्युनिटी में स्पीशीज चेंज करनी पड़ेगी, सेम स्पीशीज नहीं होगा। तो group of independent and interacting population of same species, देखो सेम से काम नहीं चलने वाला है। Group of independent interacting population of different species in a specific area, group of independent and interacting population of different species in different area. नहीं, जब आप कम्युनिटी की बात करें आप एक एरिया के अंदर ही बात करते हैं, तो थर्ड करेक्ट होगा बेटा, आप एक ही एरिया में बात करते हैं, थर्ड करेक्ट होगा, आंसर हो जाएगा ओनली थ्री। ये क्लियर है आपको। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए, dash is referred to as father of ecology, मैं आपको बता चुकी हूँ, ये क्रेडिट हम रामदेव मिश्रा को देते हैं, आंसर होगा सी, ठीक है। वैसे इसके अंदर वो भी आएंगे, ईपी ओडम भी आएंगे, लेकिन इंडिया की अगर हम बात करें तो रामदेव मिश्रा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन, इकोलॉजी में बेसिकली कितनी ऑर्गेनाइजेशन आती है, चार, ये एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है। इकोलॉजिकल हायरार्की की बात करो तो चार बेसिक ऑर्गेनाइजेशन पे चलता है, species, sorry organism, population, community, biome. Organism, population, community, biome, इतना ही पता है उसको, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, फोर। आंसर क्या होगा? फोर। चार ही चीजें उसको पता है, देख लेना एक बार एनसीईआरटी में तो आपको समझ में आ जाएगा। Organism, population, community, bio. आगे देखो क्वेश्चन नंबर एट, वेदर। देखो दो चीजें होती है, एक होता है क्लाइमेट, एक होता है वेदर। अब क्लाइमेट एक पर्टिकुलर, जैसे क्लाइमेट चेंज होता है ना तो वो आ, हमारी अर्थ की रोटेशन से है ना, अपने एक्सिस पे और सन के अराउंड, तो क्लाइमेट चेंजेस आते हैं, सीजनल होते हैं क्लाइमेट चेंज। वेदर क्या है, जो वेदर फोरकास्ट आप अपने फोन में देख रहे हो, शाम को बारिश होगी या नहीं होगी, तो वेदर जो होता है वो एटमॉस्फेयर की बहुत शॉर्ट टर्म प्रॉपर्टी है, अभी बारिश है कल फिर धूप आ जाएगी। जब आप क्लाइमेट की बात करते हो तो आप एक पर्टिकुलर एरिया के पूरे क्लाइमेट की बात करो, अच्छा ये ट्रॉपिकल क्लाइमेट का एरिया, ये टेम्परेट क्लाइमेट का एरिया, यहाँ इतनी रेनफॉल इतना टेम्परेचर रहता है। तो जब आप क्लाइमेट बोलते हुए आप एक लॉन्ग टर्म प्रॉपर्टी की बात कर रहे होते हो जो सन की पोजीशन से डिटरमाइन होती है, लैटिट्यूडनल चेंजेस से डिटरमाइन होती है। लेकिन जब आप वेदर बोलते हो बहुत शॉर्ट टर्म की बात कर रहे होते हो, ठीक है। तो वेदर क्या है? Short term property of an atmosphere. Answer क्या होगा जी? बी। अगला क्वेश्चन देखिए, question number nine, group of organism that are referred to as regulator. आपने पढ़ा होगा ना, एक रेगुलेटर, एक कन्फर्मर और एक पार्शियल रेगुलेटर। रेगुलेटर वो होते हैं जिन्हें अपना इंटरनल टेम्परेचर रेगुलेट करना आता है, बाहर कैसी भी सिचुएशन हो ये अपना इंटरनल टेम्परेचर रेगुलेट कर लेंगे, अपना होम्योस्टेसिस मेंटेन कर लेंगे। ऐसे ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं? एंडोथर्मिक। क्या बोलते हैं? एंडोथर्मिक। तो ये क्या हो जाएंगे? एंडोथर्म्स। ये क्या हो जाएंगे? एंडोथर्म्स। इन्हें होम्योथर्म्स, इन्हें एंडोथर्म्स या वार्म ब्लडेड बोलते हैं। तो आंसर होगा ए बेटा। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर टेन, होम्योस्टेसिस, जैसे मैंने अभी आपको बताया, अपना इंटरनल कंडीशन मेंटेन करके रखना, तो ये प्रॉपर्टी है और उन ऑर्गेनिज्म की जिसको आप कैसे रेफर करते हो। होम्योस्टेसिस मतलब अपना इंटरनल एनवायरनमेंट कांस्टेंट रखना, अपना 37 डिग्री सेल्सियस मेंटेन करके रखना। तो ये अपना इंटरनल एनवायरनमेंट मेंटेन करते हैं, एक्सटर्नल को ये रेगुलेट नहीं कर पाते बेटा। आंसर होगा ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलिए, nature and properties of soil in different places. आपने देखा ना कि एक क्लाइमेट बनाने के लिए या एक हैबिटेट में एबायोटिक बायोटिक फैक्टर्स दोनों होते हैं। तो एबायोटिक फैक्टर्स में एनसीईआरटी बोलती है टेम्परेचर हो गया, वाटर हो गया, लाइट हो गया, सॉइल हो गया, ये सारी चीजें मिलकर उस पर्टिकुलर हैबिटेट के एबायोटिक फैक्टर्स बनाती हैं। तो उसमें सॉइल के बारे में आपसे पूछ रहे हैं कि उस एरिया की सॉइल कैसे होगी, ये चीज़ किस किस पर डिपेंड करेगी। वहाँ का क्लाइमेट कैसा है बिल्कुल उस पर डिपेंड करेगी। सॉइल पत्थरों के टूटने से बनती है तो उन रॉक्स का वेदरिंग प्रोसेस कैसा हुआ था उस पर डिपेंड करेगी। वहाँ की टोपोग्राफी पे डिपेंड करेगी, बिल्कुल इन सब चीज़ों पे डिपेंड करेगी। आंसर होगा डी, ठीक है। लिखा हुआ एग्जैक्टली एनसीईआरटी की स्टेटमेंट, और ये सारी चीज़ें डिटरमाइन करती हैं कि सॉइल कैसी होगी, ज़्यादा क्लेई होगी, ज़्यादा दानेदार होगी। हम डिफरेंट तरीके की सॉइल पढ़ते हैं पर एनसीईआरटी में इतना डिटेल में दे नहीं रखा, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तो बिल्कुल प्लीज़ उसमें मत जाना कि कौन सा जोन है, कितनी सॉइल्स है, नहीं पूछ रहे। हाँ, बेसिक प्रॉपर्टीज आती हैं कि एक सॉइल की प्रॉपर्टी किन चीज़ों पर डिपेंड करती है, कि उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कितनी है, पर्कुलेशन कितना करने दे रही है, वो सॉइल की प्रॉपर्टी डिसाइड करता है, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, चलो, which of the following is referred to as the smallest unit of ecology. चाहे स्मॉलेस्ट लिखा हो चाहे बेसिक लिखा हो, शुरुआत ऑर्गेनिज्म से होता है। तो आंसर क्या होगा? ए। आंसर क्या होगा? ए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आपको इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। अच्छा जी, तो क्या रेप्टाइल पोइकिलोथर्मिक होते हैं? बिल्कुल, ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं, एनिमल किंगडम में पढ़ते हैं। फ्रॉग एम्फीबियन है, कोल्ड ब्लडेड होते हैं, बिल्कुल। फिशेस भी कोल्ड ब्लडेड होती हैं, उन्हें ही एक्टोथर्मिक कहा जाता है। तो सारे स्टेटमेंट ठीक है, आंसर डी होगा। इतने सिंपल क्वेश्चन नीट में आ जाए तो मजा आ जाए बिल्कुल। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 14, the niche of a population is defined as. तो ये मैं बच्चों को बोलती हूँ कि नीश मतलब आपका नेचर, एन से नीश, एन से आपका नेचर। तो एक हैबिटेट है, उसमें एक ऑर्गेनिज्म रह रहा है। अगर मैं बोलूँ उसका हैबिटेट, मान लो एक जंगल में एक, एक रैबिट रहता है, ठीक है, वैसे तो चलो शेर रहता है, शेर रहता है, ठीक है, लायन रहता है। तो अब वो जिस हैबिटेट में रह रहा है, जिस जंगल में रह रहा है, वो उसका घर है, उसकी जगह है। उस घर में उसका नेचर कैसा है, उसकी पोजीशन कैसी है, क्या वो पापा है, हेड ऑफ द फैमिली है, क्या वो मम्मी है, उसका पर्टिकुलर रोल है। तो नेचर क्या है, रोल क्या है, किस फंक्शनल लेवल पर वो है, किस ट्रॉफिक लेवल पर है, क्या उसकी प्रॉपर्टीज हैं, ये सारी चीज़ें उसका नीश डिसाइड करती है, ठीक है। तो set of conditions that interact, place where it lives, set of conditions and resources it use, ये बेस्ट डेफिनेशन होगी। वो कौन से रिसोर्स यूज कर रहा है, तो ये मैं कह रहा हूँ नेचर में आ गया उसका, वो कैसा खाना खाता है, कौन से रिसोर्स यूज करता है, कौन से ट्रॉफिक लेवल पर है, ये सारी चीज़ें उसकी नीश। तो कहाँ रह रहा है, किन सेट ऑफ कंडीशंस में रह रहा है और कौन से रिसोर्सेज को यूज कर रहा है, इसमें इंक्लूसिव हो गया ना, ये उसका नीश है, ठीक है। सिर्फ जियोग्राफिकल एरिया, सिर्फ सेट ऑफ कंडीशन, सिर्फ प्लेस, ये हैबिटेट है, ये हैबिटेट है और ये अकेला नहीं होना चाहिए, दोनों चीजें मिला के, हाँ ये इसका नीश है। आंसर होगा सी। आई होप आपको ये चीज समझ में आ रही हो। रीड करोगे एनसीईआरटी और बेटर समझ में आएगी, नहीं तो लेक्चर्स देख लेना। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 15, जहां लगे ना कि कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आ रहा, थ्योरी नहीं समझ में आ रही, वहां लेक्चर देखो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 देखो, ओशियंस में अगर बात करें तो environment is perpetually dark at, ये लाइट वाले पैराग्राफ में दिया हुआ एनसीईआरटी में, जहां लाइट की बात करी है कि सनलाइट ना मतलब सोर्स ऑफ एनर्जी है, हर किसी को वही एनर्जी मिल रही है, इंटेंसिटी है लाइट की, ड्यूरेशन है लाइट की, क्वालिटी है लाइट की, उससे पूरी धरती अफेक्ट हो रही है। लेकिन ओशियंस में 500 मीटर के नीचे तो एकदम डार्क है, उसके नीचे जो ऑर्गेनिज्म रहते हैं उन्होंने जिंदगी भर कभी लाइट नहीं देखी, तो उनका सोर्स ऑफ एनर्जी अलग है, वहाँ हाइड्रोथर्मल वेंट से एनर्जी आती है। ऐसा एनसीईआरटी लिखती है कि 500 मीटर के नीचे लाइट नहीं है। आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 16, हेलोफाइट्स मतलब सॉल्ट लविंग, जिन्हें सॉल्ट बहुत पसंद है, ठीक है, उनकी क्या प्रॉपर्टी है? सॉल्ट रेजिस्टेंट, उनको ज्यादा सॉल्ट में भी श्रिंक नहीं करेंगे क्योंकि उनको आता है वहां पे रहना, तो ये सॉल्ट रेजिस्टेंट होते हैं। आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन देखो, question number 17, which kind of adaptation is altitude sickness. अलग अलग अडेप्टेशन आप पढ़ते हो, मॉर्फोलॉजिकल, बिहेवियरल, जेनेटिकल, फिजियोलॉजिकल। हम लोग क्या है, जब हाई एल्टीट्यूड पे जाते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, तो हमें इनफ अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन नहीं है एटमॉस्फेयर में। अब क्या करें, इनफ अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन हमारे सेल्स तक नहीं जाती, तो हम फिजियोलॉजिकल चेंजेस करते हैं, हम आरबीसी का नंबर बढ़ा देते हैं, ब्रीथिंग रेट बढ़ा देते हैं, हम ऑक्सीजन की बाइंडिंग एफिनिटी डिक्रीज कर देते हैं ताकि हमारे सेल्स को ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन मिल सके। तो हम जो चेंजेस करते हैं वो हमारे जीन में नहीं है, हम उस कंडीशन में अपनी फिजियोलॉजी बदल लेते हैं। तो such adaptations are known as physiological adaptation. Answer C. ये चैप्टर थोड़ा बड़ा ज़रूर लगता है पर ये समझने में बहुत सिंपल है, एक बार बस इसको प्यार से रीड करके देखो। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 18, फोटोसिंथेसिस इन ओपंशिया, ये भी ना उसमें आता है अडेप्टेशन।
ओपंशिया क्या ड्राई कंडीशन वाला प्लांट है। अब ड्राई कंडीशन में उसको रहना है तो उसको कुछ तो चेंजेस करने पड़ेंगे। लीव्स खुली खुली रखेगा तो ट्रांसपिरेशन में सारा पानी का लॉस हो जाएगा, लेकिन अगर इतना सरफेस एरिया वाला लीफ ना रखे तो फिर फोटोसिंथेसिस कैसे हो। तो उसने अपना जुगाड़ कर रखा है, उसने ड्राई कंडीशन के लिए अपने खुद के जेनेटिकल चेंजेस भी कर रखे हैं कि वो प्लांट को पता है कि मैं लीफ का सरफेस एरिया बड़ा नहीं रख सकता, तो वो अपना फोटोसिंथेसिस ही स्टेम से करता है। फाइलोक्लेड अडेप्टेशन है ये, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, बी। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 19, चलिए हाउ सील्स, अब सील्स हो गया, वेल हो गया, जो हमारी मैमल्स हैं, है ना, वो पोलर क्लाइमेट में मतलब जीरो डिग्री पर भी सर्वाइव कर जाती हैं, जहां पर temperature prevails below zero degree Celsius. ये अडेप्टेशन है। फिर से हम जानते हैं कि हमारी सील्स पोलर क्लाइमेट में भी सर्वाइव कर जाती हैं जो जीरो डिग्री सेल्सियस से भी कम है। तो एक मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि इनके पास ब्लबर है, जो फैट की लेयर है इनकी स्किन के जस्ट नीचे ब्लबर है इनके पास। वो बहुत से बच्चों को लगता है कि फैट डिपॉजिट किया तो फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन है, पर वो मॉर्फोलॉजिकल में काउंट की, ठीक है। अच्छा खैर हमसे पूछा या नहीं, ऑप्शन में देख लेते हैं। क्या इनकी बॉडी पे लॉन्ग हेयर्स है? वो तो हर मैमल के पास है, वो कोई अडेप्टेशन नहीं है। क्या इनके स्किन के जस्ट नीचे एक फैट की मोटी सी लेयर है जिसे ब्लबर कहते हैं? जी हाँ, तो आंसर होगा बी बेटा, आंसर होगा बी, ठीक है। ये जेनेटिक रेगुलेशन नहीं है और कोल्ड क्लाइमेट से अवॉइड करने के लिए ये इनका मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन है, आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन देखो 20, behavioural adaptation to environment in desert lizard. Actually NCERT एक ही एग्जाम्पल देती है बिहेवियरल अडेप्टेशन का, डेजर्ट लिजर्ड वो देती एक एग्जाम्पल है। तो वो क्या करती है लिजर्ड, जब उसको धूप ज्यादा लगती है तो वो अपने गुफा में चली जाएगी, अपना बरो बनाकर उसके अंदर चली जाएगी, गड्ढा बनाकर। और जब उसको लग रहा है कि नहीं टेम्परेचर, ठंड लग रही है तो वो धूप सेकने आ जाती है, बाहर आ जाती है, बास्क इन सन। तो वो बिहेवियर का चेंज है, है ना। तो वो बरो भी करके जा सकती है सॉइल में। क्या उसे हाई टेम्परेचर में अपना हीट लूज करना आ रहा है? ऐसा कुछ नहीं है। क्या वो मॉर्निंग और इवनिंग में ज़्यादा एक्टिव होती है? हाँ, उसको पता है कि वो डेजर्ट में रह रही है, तो अर्ली मॉर्निंग और इवनिंग में इतना हाई टेम्परेचर नहीं होगा तो वो बाहर आ जाएगी, वो एक्टिव हो जाएगी, ये उसका बिहेवियर चेंज है। क्या उसने अपनी बॉडी को इंसुलेट कर रखा है, एकदम फैट डिपॉजिट करके स्किन के नीचे थिक फैटी डर्मिस, ऐसा भी कुछ उसने नहीं कर रखा, तो ये भी नहीं है। पर 1 और 3 करेक्ट है, तो आंसर हो जाएगा ए, आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखिए 21, चलिए। Consider the given list and choose the chemicals produced by plants as a defense against grazers and browsers. अब वही बात है ना, तो ग्रेजर्स एंड ब्राउजर्स प्रीडेशन हो गया एक तरीके। उससे बचने के लिए प्लांट क्या कर रहा है, बहुत सारे केमिकल्स रिलीज कर रहा है, nicotine, quinine, opium, caffeine, strychnine, सारे करता है। हम क्या करते हैं, उसने जो चीज़ अपने डिफेंस के लिए बनाई थी हम यूज़ कर कर इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस में ले गए हैं, हम बेच रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, कमर्शलाइज कर दिया। पर एक्चुअली प्लांट ने ये अपने डिफेंस में बनाया था, ये हम इंटरेक्शंस में पढ़ते हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक है।
उसने ये सारी चीज़ें बनाई हैं, तो सारी होंगी ना बेटा, 1 2 3 4 5 सब, सब कुछ बना रहा है प्लांट, तो आंसर डी होगा। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 22। चलिए, average temperature of thermal springs and deep sea hydrothermal vents exceed. अब उतना नीचे आप चले जाओ तो हाई टेम्परेचर कितना हाई होगा, 100 डिग्री सेल्सियस। लिखा हुआ है टेम्परेचर वाले पैराग्राफ में एबायोटिक कंडीशंस में कि अगर आप बात करो ना हाइड्रोथर्मल वेंट है या एकदम थर्मल स्प्रिंग्स में 100 डिग्री के भी अबव का टेम्परेचर चल रहा है, तो 100 के ऊपर ही जा रहा है, इतना हाई है, उसमें भी कुछ बैक्टीरिया सर्वाइव कर जाता है, उनको, उनको आ रहा है वहाँ पर सर्वाइव। ऐसे हाई टेम्परेचर कंडीशंस में सर्वाइव करने के लिए उन्होंने अपनी अडेप्टेशन, है ना, तो आंसर क्या होगा, डी। अगला क्वेश्चन देखो 23, under a particular set of selection pressure, okay, organism evolve towards the most dash efficient. Efficient, ये शायद लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन के अंदर एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, I think life history variation में लिखा हुआ है इस चैप्टर में कि अब ऑर्गेनिज्म को सर्वाइव करना है। डार्विन कहते थे सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, और उनको एक ही, अ, फिटनेस समझ आती थी, रिप्रोडक्टिव फिटनेस की। भाई तुम एवोल्यूशन में अगर जा रहे हो, इवॉल्व हो रहे हो, तो अब तुम पे प्रेशर है सेलेक्ट होने का कि नेचर तुम्हें सेलेक्ट करेगा या नहीं, तो तुम्हारे पास जो सबसे ज़्यादा एफिशिएंट वे है वो स्ट्रैटेजी निकालो रिप्रोड्यूस करने की। या तो आर सेलेक्टेड स्पीशीज बन जाओ या के सेलेक्टेड, या तो एक बार में ज़्यादा रिप्रोड्यूस करो छोटे साइज के ऑर्गेनिज्म, या फिर ऐसे ऑर्गेनिज्म बनाओ जो स्टेबल है, है ना, बड़े साइज के हैं, कम नंबर में है पर वो स्टेबल है, वो रेजिलिएंट है। तो तुम देख लो तुम्हारी क्या एफिशिएंट स्ट्रैटेजी है, पर अपने आप को फिट बनाओ। तो ऑब्वियसली डेफिशिएंट तो क्यों ही लेंगे, एफिशिएंट ही लेंगे, इनको हटा दो। Some organism breed only once in a life time, example देती है एनसीईआरटी, um, सैमन फिश का देती है और बैम्बो का देती है, और बहुत सारे ऐसे जो मेनी टाइम्स ब्रीड कर रहे हैं, बाकी बहुत से ऑर्गेनिज्म है जो मेनी टाइम्स ब्रीड। तो कुछ है जो सिर्फ एक बार करेंगे लाइफ टाइम में और बहुत से बहुत बार करेंगे, तो ए होगा आंसर, ए होगा आंसर, है ना, आंसर होगा ए, क्योंकि बेटा कुछ होते हैं जो सिर्फ एक बार करते हैं, ज्यादातर मोर बार करते हैं, इसीलिए मैनी और वंस नहीं है, वंस और मैनी है, आंसर ए होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 24। ओके चलिए, major biome such as desert, rain forest takes place by. अब ये बायोम बना है, बायोम कैसे डिसाइड होता है? बायोम मैंने आपको बताया था ना सीक्वेंस के अंदर बेटा कि ये इकोसिस्टम के बाद आता है बायोम। तो इकोसिस्टम लेवल पर क्या हुआ था, मैं एक ऑर्गेनिज्म और उसके एनवायरनमेंट का इंटरेक्शन पढ़ रही थी। बायोम कैसे डिसाइड होता है? एक पर्टिकुलर क्लाइमेट की वजह से कि अच्छा इस, इस पर्टिकुलर एरिया में यही वाला क्लाइमेट रहता है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में हमेशा ऐसा ही क्लाइमेट रहता है, तो क्लाइमेट के बेसिस पर मैंने उस जियोग्राफिकल एरिया को अलग करके एक बायोम बना दिया। डेजर्ट में ऐसा टेम्परेचर रहता है तो इस डेजर्ट को मैंने एक बायोम बना दिया। सी कोस्ट के अराउंड ऐसा टेम्परेचर रहता है, एक बायोम बना दिया। ग्रासलैंड में ऐसा टेम्परेचर रहता है, एक बायोम बना दिया। तो climatic condition, particular latitudinal gradient के बेसिस पर हम बायोम बनाते हैं। तो अगर मैं डेजर्ट को, रेन फॉरेस्ट को मेजर बायोम्स हम यही पढ़ते हैं ना, grassland, tropical deciduous, tropical coniferous, ये सब पढ़ते हैं, ये कैसे बने? तो हम एक पर्टिकुलर क्लाइमेट पे डिसाइड करते हैं। और क्लाइमेट कैसे डिसाइड होता है? Rotation of our planet around the sun, sun के अराउंड उसकी जगह कब कैसी हो रही है और अपनी एक्सिस के अराउंड वो कैसे टिल्ट कर रहा है, उसके बेसिस पर उसका टेम्परेचर और क्लाइमेट डिसाइड होता है और उसी बेसिस पर बायोम बनते हैं। तो आंसर क्या होगा? सी।
आंसर क्या होगा? सी। ठीक है, अच्छा सीजनल पीरियोडिसिटी नहीं ले रहे हम, फिक्स क्लाइमेट के बेसिस पर बनाते हैं। ठीक है, आगे देखो question number 25, body compensates low oxygen availability at high altitude. यही एल्टीट्यूड सिकनेस है कि भैया टेम्परेचर आप सॉरी हाई एल्टीट्यूड पे गए, प्रेशर कम, ऑक्सीजन कम, आप एडेप्टेशन करने लगोगे फिजियोलॉजिकल, आप आरबीसी का नंबर बढ़ाओगे, हीमोग्लोबिन की बाइंडिंग एफिनिटी कम करोगे तभी तो ऑक्सीजन रिलीज होगी, आप बाइंडिंग एफिनिटी इंक्रीज नहीं करोगे, आप ब्रीदिंग रेट बढ़ा दोगे ताकि एक मिनट के अंदर ज़्यादा ऑक्सीजन आपके हर एक सेल तक पहुंच पाए, है ना, डिक्रीज भी नहीं करोगे, तो इसको हटा दो। तो करेक्ट क्या क्या हो गया बेटा? वन करेक्ट है, टू करेक्ट है, फोर करेक्ट है, आंसर डी होगा, आंसर डी होगा। क्लियर है? डी होगा। क्लियर है? इजी है ना क्वेश्चन, ऐसे ही आएंगे, ऐसे ही आएंगे। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 26, चलिए। Even a plant species which makes its own food can not survive alone. Plant तो अपना खाना खुद बनाता है, फिर भी वो अकेला नहीं रह सकता। It need soil microbe to break down the dash matter in the soil. Soil में भी उसको माइक्रोब्स की ज़रूरत है। सोइल में मरी हुई leaves, dead decaying organic material है ना, जो ऑर्गेनिक मटेरियल होता है उसको ब्रेक करने के लिए उसको बैक्टीरिया चाहिए, प्लांट को भी। तो क्या ब्रेक करना है? ऑर्गेनिक मटेरियल ब्रेक करना है, इन दोनों को तो हटा दिया है ना। अच्छा, तो मुझे ऑर्गेनिक मैटर ब्रेक करना है and return the dash nutrient for absorption. जब ऑर्गेनिक मटेरियल का डिकम्पोजिशन होता है तो वो तो डाइजेस्ट हो जाते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं, निकलते क्या हैं? इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट, वो वापस साइकिल में चलते हैं। तो रिलीज क्या होते हैं? इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट होते हैं जी। And then how will the plant manage pollination without animal agent? बिना एनिमल के वो पॉलिनेशन कैसे करेगा? सही बात है। It is obvious that in nature animals, plant and microbe can not live in isolation. कुछ भी हो जाए population आपस में इंटरैक्ट करती है, क्योंकि अकेले गुजारा नहीं है, है ना। तो कोई भी population है वो इंटरैक्ट कर रही है। प्लांट के पास तो कुछ कमी नहीं थी, अपना खाना भी खुद बनाता है, तब भी बिना एनिमल के पॉलिनेट नहीं कर सकता, बिना माइक्रोब के ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज नहीं कर सकता। इसलिए कभी भी जो है हमें डाउन टू अर्थ रहना चाहिए, हवा में नहीं उड़ना चाहिए, ज़रूरत पड़ेगी एक दूसरे। Let's help each other and make a better community. ये बात हमें साइंस बहुत बार सिखाती है। तो आंसर होगा बी। वो बस हमें थोड़ा सा ईगो ज़्यादा है कि हम सीखते नहीं है, ठीक है। आगे देखो question number 27, in most animals the metabolic reaction proceed in dash temperature. अब हमारे अंदर हमें ऐसा तो नहीं है ना कि जीरो डिग्री पर भी मेरे एंजाइम चलेंगे, हंड्रेड पर भी चलेंगे, नहीं। ज़्यादातर ऑर्गेनिज्म में एक इतनी सी रेंज होती है जिसमें हम जिंदा रहते हैं, जिसमें हमारे एंजाइम ऑप्टिमम काम करते हैं। जैसे हमारे लिए वो थर्टी सेवन है, तो वो रेंज नैरो है बेटा, ब्रॉड तो वो है नहीं, इसको हटा दो। चलो मीडियन में, मीडियन नैरो होती है वो रेंज, है ना। अच्छा, but there are microbes like archaebacteria that flourish in hot springs and deep sea hydrothermal vents where temperature far exceeds hundred degree Celsius. ये तो देखा है क्वेश्चन। कुछ बैक्टीरिया ऐसी कंडीशन में भी रह रहा है जहाँ सौ डिग्री से ऊपर के टेम्परेचर में भी वो मैनेज कर रहा है। इसीलिए कहते हैं इस धरती पर अलग अलग तरीके के ऑर्गेनिज्म हैं जिन्हें अलग अलग टेम्परेचर में रहना आता है, लेकिन मेजरली को नैरो रेंज ही समझ में आता है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? ए।
यहीं से हमने कॉन्सेप्ट समझा था यूरी थर्मल और स्टीनोथर्मल का, है ना। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 28, ट्रॉपिकल डेंस फॉरेस्ट। एकदम डेंस फॉरेस्ट की अगर मैं बात करूं तो वहां पर क्या है बेटा, डेंस सबसे घना, घना कौन सा होता है, रेन फॉरेस्ट। रेन फॉरेस्ट की क्या कंडीशन है वो डायग्राम याद करो बायोम वाला। तो अगर आप ऐसे याद करोगे टेम्परेचर और रेनफॉल करके, तो कुछ यहाँ पर है वो ट्रॉपिकल रेनफॉल। टेम्परेचर भी ज़्यादा है, रेनफॉल भी बहुत ज़्यादा है, दोनों चीज़ें हाई रहती है उसकी, ठीक है। सॉरी, मुझे जहाँ तक याद आ रहा है इस तरीके की एक लाइन बनी होगी, तो उसमें अच्छा खासा टेम्परेचर है और अच्छी खासी अमाउंट ऑफ रेनफॉल भी चल रही है, दोनों बढ़िया चल रहे हैं, ठीक है, दोनों बढ़िया चल रहे हैं। तो high temperature and high rainfall, option देखो डी होगा, ऑप्शन देखो डी होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, question number 29, an ecosystem which can be easily damaged but can recover after some time if damaging effect stops will be having. कोई ऐसी चीज़ जिसको आप जल्दी डैमेज कर पाओ वो स्टेबल नहीं है, क्योंकि स्टेबल को हिलाया नहीं जा सकता। अगर मैं कह रही हूँ वो इकोसिस्टम बहुत जल्दी डैमेज हो रहा है, इसका मतलब उसकी स्टेबिलिटी तो ज़्यादा नहीं है, it is low on stability. High वाले दोनों ऑप्शन हटाओ। लेकिन जब आप उसको तंग करना, उसको अनफेवरेबल कंडीशन देना रोक दोगे तो वो रिकवर कर जाएगी, बाउंस बैक कर जाएगी ना। हार से डरती नहीं है, हार जाती है पर उठना जानती है, रिकवर करना जानती है, रेजिलियंस अच्छी है, तो बोलते हैं उसका रेजिलियंस पावर अच्छा है, ठीक है। और ये रेजिलियंस पावर हम सब में अच्छा होना चाहिए। अगर हम क्वेश्चंस नहीं भी सॉल्व कर पा रहे हैं, कुछ चीज़ें हमसे नहीं भी हो रही हैं, तो हमें पता है कि हम हार जाएंगे, पर हमें उठना भी आता है, हमें मेहनत करनी। तो आंसर will be ऐसा करो। पहली बात तो high stability, high high resilience बनो, पर चलो लाइफ में तो हार जीत चलती रहेगी, तो हाई ऑन रेजिलियंस जरूर बनो, ठीक है। आंसर होगा ए। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 30, सबसे most ecologically relevant environmental factor. ये चार एबायोटिक फैक्टर होते हैं कोई भी हैबिटेट बनाने के लिए, जिसमें सबसे ज्यादा रेलेवेंट माना जाता है टेम्परेचर को। इसके बिना एंजाइम ना काम करे, मेटाबॉलिक एक्टिविटी ना चले। सेकेंड नंबर पे पानी को माना जाता है, ठीक है, फिर सॉइल, फिर लाइट, फिर सॉइल। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 31, मैंगो ट्री, जो मैंगो का ट्री है वो कभी भी टेम्परेट कंट्रीज में ग्रो नहीं कर सकता, जैसे कनाडा और जर्मनी। एनसीईआरटी की लाइन है, जो टेम्परेचर वाला पैराग्राफ है ना एबायोटिक फैक्टर का, उसमें लिखा हुआ है कि हर ऑर्गेनिज्म का एक रेंज होता है। अब मैंगो ट्री पता है कि ट्रॉपिकल एरिया में ग्रो करता है, तो वो कनाडा जर्मनी में नहीं ग्रो करेगा। अगर कोई ऐसा मैमल है जो ट्रॉपिकल सॉरी टुंड्रा रीजन में ग्रो कर रहा है, तो वो ट्रॉपिकल एरिया में ग्रो नहीं करेगा, रह नहीं पाएगा वहाँ ना। तो रेंज होता है अपना अपना, इसलिए मैंगो कभी कनाडा जर्मनी जैसी ट्रॉपिकल टेम्परेट कंट्रीज में ग्रो नहीं करेगा। आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन देखिए 32, next to temperature dash is the most important factor influencing life of organism. बताया था मैंने आपको, टेम्परेचर के बाद पानी, पानी के बिना तो फिर क्या ही चलेगा, गुजारा ही नहीं है। आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो 33, असर्शन रीजन आया आपके पास। Small size animals are rarely found in polar region, ये बात हमने पढ़ी है बर्गमैन रूल में। उन्होंने कहा था जो साइज का छोटा होता है ना ऑर्गेनिज्म, उसका surface area over volume ratio ज़्यादा होता है। अब सरफेस एरिया ज़्यादा है तो वो हीट लॉस जल्दी करेगा, हीट लॉस जल्दी करेगा तो फिर अब उसको आप हायर, सॉरी हायर एल्टीट्यूड या लोअर टेम्परेचर में रह जाओ, उसकी हीट निकल गई, वो तो जम जाएगा, कुल्फी बन जाएगी उसकी। इसीलिए कोल्डर एरियाज में ऐसे छोटे साइज के एनिमल्स आपको जनरली नहीं मिलेंगे, बड़े बड़े पोलार बेयर जैसे मिलेंगे। ये बर्गमैन का रूल था और ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। Small size animals have larger surface area relative to volume and they have to spend much energy to generate body heat through metabolism. वो अपनी हीट लूज जल्दी करते हैं और बनाने के लिए उनको ज़्यादा एनर्जी लगती है ना, बॉडी हीट जनरेट करने के लिए उनको ज़्यादा टाइम लगेगा, ज़्यादा एनर्जी लगेगी, लूज बेचारे जल्दी कर जाएंगे। तो रीज़न भी एकदम करेक्ट है, आंसर ए होगा। रीज़न भी एकदम करेक्ट है, आंसर ए होगा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 34, चलिए। Regional and local variations within each biome. एक बायोम में रीजनल वेरिएशन भी होती है, लोकल वेरिएशन भी, क्योंकि आप डेजर्ट में देखोगे तो ऐसा नहीं है ना हर डेजर्ट का वेदर सेम रहेगा, कुछ कुछ वेरिएशन तो आएंगी। That leads to the formation of a wide variety of habitat. बड़ा एरिया बायोम जिसका एक जनरल क्लाइमेटिक कंडीशन रहता है, उसमें अलग अलग वेदर का जो वेरिएशन है उसकी वजह से अलग अलग हैबिटेट्स बनते हैं, है ना। तो आंसर विल बी। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 35, चलिए। <clears throat> डेजर्ट हो गया, रेन फॉरेस्ट हो गया, टुंड्रा रीजन हो गया, ये सब क्या है? ये सब बायोम है, ये सब अलग अलग क्लाइमेटिक कंडीशंस की वजह से बने हैं, ये सारे बायोम है, हमने पूरा ग्राफ देखा है एनसीईआरटी में। आगे देखो question number 36, characteristic of a terrestrial biome are strongly influenced by it. एक बायोम के कैरेक्टरिस्टिक्स है ना, कैरेक्टर्स किस किस पे डिपेंड करते हैं? वहां रहने वाले फ्लोरा पे मतलब प्लांट्स पे, वहां रहने वाले फोना पे डेफिनेटली। तो फ्लोरा और फोना क्या हो गया? बायोटिक फैक्टर्स। क्लाइमेट क्या हो गया? एबायोटिक फैक्टर्स। तो कोई भी बायोम हो या कोई भी इकोसिस्टम हो, उसके कैरेक्टर्स उसके बायोटिक और एबायोटिक दोनों फैक्टर्स पे डिपेंड करेंगे। आंसर होगा डी। हैबिटेट बोलो या बायोम बोलो बेटा, बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स दोनों उसको अफेक्ट करते हैं, तो आंसर होगा डी। आगे देखिए question number 37, which of the following is not. अब देखो ब्रेन ही ऐसे फंक्शन करने लग जाएगा कि नॉट पहले सर्कल हो जाएगा ताकि सिली मिस्टेक ना हो। Which of the following is not a part of an organism's physical environment? Physical environment में टेम्परेचर आता है, लाइट आती है, ह्यूमिडिटी आती है, ऑर्गेनिज्म नहीं आते। ऑर्गेनिज्म मतलब जिंदा लोग, जिंदा लोग मतलब बायोटिक, और हम किसकी बात करें? बायोटिक, सॉरी एबायोटिक। तो फिजिकल एनवायरनमेंट में कौन नहीं है? जिंदा लोग, ऑर्गेनिज्म, आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन देखो 38, organism may avoid stressful condition by suspending their activities for some time. Stressful condition आई, अब रेगुलेटर है नहीं, एंडोथर्म है नहीं, रहा जा नहीं रहा, तो थोड़ी देर के लिए एक्टिविटी सप्रेस कर दी, एनर्जी सेव कर दी, अपनी अपने सारी एक्टिविटीज को सस्पेंड कर दिया। अगर ये ऐसा हाई टेम्परेचर को अवॉइड करने के लिए करें, मतलब बहुत गर्मी है उससे, तो थोड़ी देर के लिए रेस्ट करो, क्यों एनर्जी वेस्ट करना, बहुत धूप हो रही है बाहर, एस्टिवेशन।
और वहीं बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है उस टाइम खुद को सस्पेंड कर लेना हाइबरनेशन, है ना। तो हाई टेम्परेचर की वजह से जो करते हैं that is aestivation. Low temperature को अवॉइड करने के लिए जब करते हैं that is known as hibernation. Answer क्या होगा? सी। 38 का आंसर क्या होगा बेटा? अगला क्वेश्चन देखिए 39, which of the following is an incorrect match? Bacteria thick walled resting spores बनाता है, बिल्कुल। अनफेवरेबल कंडीशन में बाहर एक स्पोर बना लेगा, अंदर ग्रो करेगा, मल्टीपल फिशन, तो बिल्कुल करता है। वेल हाइबरनेशन करेगी बेटा, वेल एक मैमल है, मैमल एंडोथर्मिक होते हैं, हमें नहीं जरूरत पड़ती इन सब चीजों की, तो this is incorrect. Zooplankton diapause suspended period of growth में जाता है, एनसीईआरटी की स्टेटमेंट है, बिल्कुल ठीक बात है। स्नेल और फिशेस एस्टिवेशन करती हैं, यही एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है, बिल्कुल ठीक बात है। हाइबरनेशन में वेल नहीं जा रही है, वेल नहीं जा रही, वैसे भी वेल वैसे भी पानी में रह रही है, है ना, ऐसा देखो, ठीक है। एंडोथर्मिक भी कुछ टाइम के, देखो हम तो एंडोथर्मिक है ना, फिर भी हमें जब बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है हम शिमला के टूर बनाते हैं। टेम्परेरी एस्केप हर कोई कर सकता है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है उसके अंदर, बट जनरली हम एंडोथर्म में हम सर्वाइव कर जाएंगे, एनी वे सर्वाइव कर जाएंगे थोड़ी बहुत हेल्प लेके, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? बी, बी होना चाहिए। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 40 जिसके साथ हम एंटर करें सेकंड टॉपिक में, that is population. दो ही टॉपिक है इस चैप्टर में, पहला है organism and its environment, दूसरा population. अब population में सारी चीजें आ जाएंगी, डेंसिटी, population, एज पिरामिड, ठीक है, sex ratio, birth rate, death rate, दोनों growth models, life history variation और population इंटरेक्शन। अब पूरा बचा हुआ चैप्टर इसी टॉपिक में, ठीक है। तो शुरू कर रहे हैं हम लोग population. चलिए सबसे पहला क्वेश्चन ही population इंटरेक्शन पे आया, कमेंसेलिज्म। कमेंसेलिज्म को कैसे लिखते हैं? प्लस और जीरो। इसका मतलब है कि जो दो लोग इंटरैक्ट कर रहे हैं, जो दो population इंटरैक्ट कर रही हैं, एक को फायदा हो रहा है, दूसरे को पता ही नहीं लग रहा, वो तो जिंदा है बस, जी, जी रहा है और किसी का भला कर दे रहा है, सोचो कितने अच्छे कर्म है। तो कमेंसेलिज्म में क्या होता है, एक स्पीशीज का फायदा होता है और दूसरे का ना फायदा है ना नुकसान, जीरो, वो न्यूट्रल है। बिल्कुल यही होता है कमेंसेलिज्म में, जिसका एक बहुत बढ़िया कॉमन एग्जाम्पल आता है कैटल एंड कैटल इग्रेट। तो कैटल अपना खाना खा रही है, वो हमेशा से ऐसे खाना खाती हैं कि वो एकदम से घास उखेड़ेंगी ज़मीन में से, तो वो ब्राउजिंग ऐसी करती हैं, वो अपना खाना ऐसी खाती हैं, और उनके चक्कर में जब घास इधर उधर हिल रही है तो छोटे छोटे कीड़े उड़ रहे हैं, वो बर्ड खा जा रही है कैटल इग्रेट। तो क्या कैटल ने ये कोई फेवर किया उस बर्ड पे? नहीं, वो तो हमेशा ही ऐसा खाना खाती थी, लेकिन इग्रेट का फायदा हो गया। वैसे सी एनिमोन और क्लाउन फिश, अब सी एनिमोन एग्जिस्ट कर रहा है, उसको कुछ नहीं चाहिए, वो दिखता ही डरावना है, उस वजह से क्लाउन फिश की मदद हो गई कि कोई उसको खा नहीं रहा। तो इसमें सी एनिमोन ने कुछ बड़ा काम नहीं किया, पर किसी का भला फिर भी हो गया। That is commensalism. Answer होगा ए। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 41। अच्छा, population is the total number of, population में आप क्या क्या देखते हो? population में हम इंटरब्रीडिंग इंडिविजुअल्स देखते हैं एक स्पीशीज के जो कि एक जियोग्राफिकल एरिया में मिल रहे हैं, जी हाँ, या डिफरेंट जियोग्राफिकल एरिया में मिल रहे हैं, नहीं एक। जब आप एक population की बात करते हो ना बेटा, तो आप एक एरिया में मिलने वाली इंटरब्रीडिंग स्पीशीज की बात करते हो। अगर आप जियोग्राफिकल एरिया चेंज कर दोगे तो फिर वो, वो डेफिनेशन अलग होनी चाहिए थी। मतलब यहाँ फिर या तो लिखते कि अच्छा एलोपेट्रिक population या सिस्टर population, है ना, लोकल population पूछा है, डीम, ऐसा नाम अलग अलग होता है।
तो एनसीईआरटी की वैसे भी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग वो एक एरिया की बात करती है और डिफरेंट एरियाज में population होती हैं पर उनका नाम अलग अलग होता है। सिर्फ population लिख रहे हैं मतलब सेम एरिया की बात करें, आंसर ए होगा। ठीक है, आगे देखो क्वेश्चन नंबर 42, देखो जरा, to avoid the competition, competition avoid करने के लिए एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, अच्छा सॉरी एक साथ ही है ये, कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल अगर मुझे अवॉइड करना है, जो गोज ने बताया था, तो दो सिमिलर सी स्पीशीज हैं, वो एक एरिया में रहती हैं, they may evolve to become more different in order to reduce competition. जैसे वो वाबलर, वॉबलर्स थी वो मैकआर्थर की, एक जगह रहती थी, एक पेड़ पे रहती थी, कंपटीशन करती तो कोई एक हटा दिया जाता। उन्होंने सोचा मिल बांट के रहेंगे, रिसोर्स पार्टीशनिंग कर, अपना फोरेजिंग पैटर्न का बिहेवियर चेंज कर लिया, कोई ऊपर वाली टहनी पे, कोई नीचे वाली टहनी पे, टाइम बदल लो, बिहेवियर बदल लो, लेकिन मिलजुल के रहो। अगर तुम्हें एलिमिनेट नहीं होना या तो सबसे स्ट्रांग बन जाओ या फिर मिलजुल, ऐसे सर्वाइवल होता है। ठीक है, तो आंसर क्या है, उसको कंपटीशन रिड्यूस करना था, तो कंपटीशन रिड्यूस करने के लिए वो ऐसे इवॉल्व करेंगे कि मिलजुल के रह सके। आंसर क्या होगा, ए। आंसर क्या होगा, ए। अगला क्वेश्चन देखो 43, if the strong partner is benefited plus and weak partner is damage minus, plus minus interaction पूछ रहे हैं बेटा, प्रिडेशन होगा, कंपटीशन माइनस माइनस होता है, दोनों का नुकसान होता है। सिम्बायोसिस प्लस प्लस है, ये म्यूचुअलिज्म का दूसरा नाम है, इसमें दोनों का फायदा होता है। कमेंसलिज्म प्लस जीरो है, आपसे क्या पूछ रहे हैं, एक का फायदा दूसरे का नुकसान, प्लस माइनस, ऐसा या तो प्रिडेशन में होता है या फिर ऐसा पैरासिटिज्म में होता है। तो आंसर ए होगा, आंसर ए होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 44। अब एज पिरामिड्स की बात करें, अगर मैं इकोलॉजिकल एज ग्रुप की बात करूं, जब आप पिरामिड्स बनाते हैं तो आपके पास ब्लॉक्स होते हैं। सबसे बेस पे आपके पास रहती है प्री रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप, फिर आपके पास होता है रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप, और फिर आपके पास होता है सबसे ऊपर वाले, अ, उस पे ब्लॉक पे पोस्ट रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप, यानी बच्चे, जवान और बूढ़े, है ना। अच्छा, ओल्ड एज ग्रुप है, इनफर्टाइल एज ग्रुप है, एडोलेसेंट एज ग्रुप है, ये है, पर नाम क्या देते हैं हम लोग, pre reproductive, reproductive, post reproductive. 0 से 15 ईयर्स, फिर आपका 15 से, अ, वही 40, 45, 50 ईयर्स, और फिर 60 से 100 ईयर्स, इस तरीके से। तो 1 2 3 करेक्ट होगा ना, आंसर ही आएगा बेटा। अगला क्वेश्चन देखिए, question number 45, natality. Natality rate मतलब birth rate. If natality is parallel to mortality, मतलब जितना बर्थ उतनी डेथ, ठीक है, तो ये population स्टेशनरी रहेगी। अगर 10 लोगों का जन्म हुआ और 10 की ही मृत्यु हो गई तो जितनी population पहले थी उतनी ही रहेगी, it will remain stationary, stable population. इसको, इसको वर्ड बोलते हैं डेमोग्राफिक population, है ना, कि चेंज नहीं आ रहा उसके। तो आंसर होगा, याद रखना डायनामिक अलग होता है, डेमोग्राफिक अलग होता है। डायनामिक कहता है कि population बदल रही है, फ्लक्चुएट कर रही है। डेमोग्राफिक कहता है कि कुछ नहीं बदल रही, सेम है वो। ये अलग अलग वर्ड्स होते हैं, ठीक है, आंसर बी होगा। आगे देखो question number 46, the physiological capacity to produce offspring. अगर मैं देखना चाहती हूँ कि इस एक इंसान में कितने बच्चे पैदा करने की क्षमता है, मैक्सिमम रिप्रोडक्टिव एबिलिटी कितनी है, वो उसका बायोटिक पोटेंशियल है, वो उसका बायोटिक पोटेंशियल है, वो कितना उसके अंदर पोटेंशियल है, फेकंडिटी रेट कितना है, कितना रिप्रोड्यूस कर सकता है, वो उसका बायोटिक पोटेंशियल है। आंसर बी हो।
अगला क्वेश्चन देखिए 47, find out the population density when N is 1000 and S is 100 metre square. Density हमेशा निकाली जाती है एन अपॉन साइज, उस एरिया से भी, इतने एरिया में इतने लोग हैं। तो अगर मैं बोल रही हूँ कि 100, और हमेशा मीटर स्क्वायर ही लेते हैं याद रखना, क्योंकि आप एक ऐसा टू डी में एरिया ले रहे हो, इतने सरफेस एरिया इतना मीटर स्क्वायर में 1000 जन है, तो एन अपॉन साइज से ही आप population डेंसिटी कैलकुलेट करते हो। तो बेटा 1000 अपॉन 100 ऑफकोर्स आंसर 10 आ जाएगा, है ना। तो डेंसिटी यहाँ पे 10 हो जाएगी या 10 इंडिविजुअल पर मीटर स्क्वायर हो जाएगी, आंसर आएगा 8। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए 48, आपको फिर से ओड वन आउट बताना है, ओड वन आउट बताना है पैरासिटिज्म के लिए। लाइस, बेडबग, प्लास्मोडियम, माइट। पहली बात ये सारे पैरासाइट, लाइस जू हो गई, बेडबग जो बहुत देर अगर बिस्तर पे पड़े रहो तो जो क्या कहते हैं उनको हिंदी में, क्या कहते हैं इनको, मुझे वो वर्ड नहीं आता रहा, पंजाबी में तो बहुत फनी वर्ड है बेडबग का, पता नहीं कौन से कीड़े कहते हैं, तुम्हें याद आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, पर बहुत फनी पंजाबी वर्ड यूज़ होता है। हालांकि it's really sore, it's really sore person जो बेड रिडन हो जाता है, है ना, वो नहीं उठ पा रहे हैं तो उनको बेड बग्स लग जाते हैं। ठीक है, टॉकिंग अबाउट माइट जैसे टर्माइट्स, है ना, टॉकिंग अबाउट प्लास्मोडियम है, ये सारे पैरासाइट, फिर भी ओड वन आउट आएगा प्लास्मोडियम, क्योंकि बाकी तीनों एक्टो पैरासाइट, प्लास्मोडियम बॉडी के अंदर जा रहा है, एंडो है, बाकी तीनों बाहर है, एक्टो है। ठीक है, आंसर होगा बी। तुम्हें याद है बेड बग हिंदी में क्या कहते हैं ना, तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन। आगे देखिए question number 49, population density of a terrestrial organism, मतलब वो धरती पर है, पानी में नहीं है, आपको डेंसिटी कैलकुलेट करनी है, is measured in terms of individuals पर, अभी बताया मैंने आपको, पर मीटर स्क्वायर लेते हैं, हम एक उसका सरफेस एरिया निकालते हैं, इतने मीटर स्क्वायर में कितने लोग हैं, तो अगर टेरेस्ट्रियल काउंट करते हो तो हमेशा हम टू डी मीटर स्क्वायर में करते हैं, आंसर डी हो। अगला क्वेश्चन देखें 50, the formula of growth rate for population in a given time, तो कितना population, D N upon T T is equal to R N. बेटा ये डायरेक्टली एनसीईआरटी से आया है, जहां पे R is birth rate minus death rate, the intrinsic rate of natural increase. ठीक है, तो आर वो कांस्टेंट वर्ड हो गया हमारे पास कि कितना इंक्रीज हो रहा है, birth rate minus death rate, और उस टाइम कितनी population डेंसिटी है वो एन होगी, वो आपको बताएगी कि पर्टिकुलर टाइम पीरियड में कितनी ग्रोथ हुई। तो ग्रोथ निकालने का फॉर्मूला होता है D N by D T is equal to R N, answer हो जाएगा। इसमें ना बहुत ज़्यादा खेलते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखना, हो सकता है ऑप्शन उन्होंने जानबूझ कैसे लिखा हो, D N by R N is equal to D T, यूं भी तो लिख सकते हैं ना, तो वो तंग करेंगे आपको, पर आप अपनी सूझबूझ और अपनी संयमता के साथ समझदारी से उत्तर दीजिए। ठीक है, आंसर क्या होने वाला है, डी। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 51, मोर्टेलिटी और नेटैलिटी के रेशियो को क्या कहते हैं? रेशियो बिटवीन मोर्टेलिटी मतलब कितनी डेथ हुई है और कितनी बर्थ हुई है, इसको हम क्या कहेंगे? क्या ये population रेशियो है, क्या ये डेंसिटी कोफिशिएंट है? नहीं भैया, डेथ और वाइटल इंडेक्स।
वाइटैलिटी मतलब जिंदा रह, कितने जिंदा रह रहे हैं, कितनी वाइटैलिटी है, कितने मर जा रहे हैं, कितने जिंदा रह पा रहे हैं, वो उस, उस एरिया का आपको उस population का वाइटैलिटी बताए, जिंदा रह- कितने जिंदा रह पा रहे हैं ना। तो बी, बिल्कुल बिल्कुल बी होगा। ये नहीं है एनसीईआरटी में तो याद रखना। कितनी बर्थ है, कितने डेथ हो रही है, आपको वाइटैलिटी बताती है, कितने बच्चे पैदा हो सकते हैं, ये बायोटिक पोटेंशियल से पता लगता है, ठीक है। आंसर होगा बी। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 52, population size को टेक्निकली क्या कहते हैं? Population density, exactly NCERT. ये बारी बारी हम बोल देते हैं population साइज, पर एक्चुअली हम बात population डेंसिटी की करें कि कितना population पर यूनिट एरिया में है। आंसर होगा अपने पास, ठीक है, ठीक है। डेमोग्राफी मैं आपको बता चुकी हूँ, डेमोग्राफिक population वो है जिसमें बर्थ और डेथ बराबर है। Population growth D N by D T से पता लगेगा, और population dynamics ये बताती है कि population सेम नहीं रह रही, वो फ्लक्चुएट कर रही है। ऐसी population को बोलते हैं डायनामिक population. अगर population सेम रहे तो उसे बोलते हैं डेमोग्राफिक population. ये मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 53। अच्छा, किसी भी स्पीशीज की population क्या हमेशा स्टेबल रहती है? नहीं। क्या डायनामिक होती है? बिल्कुल। देखो जनरली अगर कुछ भी नहीं दे रखा तो याद रखना डायनामिक होती है। कभी ऐसा नहीं हो रहा कि population चेंज ही नहीं हो रही, ऐसा नहीं होता। आप भी जानते हो बहुत सारी कैटास्ट्रोफीज होती हैं, बहुत सारे एनवायरमेंटल कंडीशन होते हैं, इमिग्रेशन एमिग्रेशन होता है। आप ऐसे कैसे कह दोगे कि population स्टेबल है? नहीं, ऑफकोर्स population चेंज हो रही है, राइट। तो आंसर क्या होगा बच्चा? बी, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 54, Gause law is true only when. Competition वाले पैराग्राफ में एनसीईआरटी में गोस का कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल आता है। उन्होंने कहा कि अगर रिसोर्स टाइट है, अनलिमिटेड नहीं है, लिमिटेड है, सेम एरिया में दो लोग रह रहे हैं और सेम रिसोर्सेज के लिए लड़ रहे हैं, उन्होंने तो प्रॉपर कंडीशन दी थी, सेम स्पीशीज, सेम स्पीशीज नहीं मतलब इंटरस्पेसिफिक है, पर वो सेम रिसोर्स के लिए, लिमिटेड रिसोर्स के लिए लड़ाई कर रहे हैं, तो जो सुपीरियर है वो जीतेगा और इंफीरियर वाले को हटा दिया जाएगा वहाँ, है ना। वो उन्होंने गैलापागोस आइलैंड पे एबिंगडन टोटोवाइज और गोट के बारे में बात की थी, ठीक है। तो ये तो स्पेसिफिकली बोलते थे जब रिसोर्सेज लिमिटेड है, ये उसी कंडीशन की बात करते थे। आंसर ए होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 55, the permanent decrease in population number occurs due to. देखो माइग्रेशन से हो सकता है कि कुछ चले गए इंडिविजुअल, population कम हो गई, एमिग्रेट कर गए, population कम हो गई, पर क्या ये दोनों परमानेंट है? नहीं, वापस भी तो आ सकते हैं। अगर एमिग्रेट करें तो इमिग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन पूछा तो परमानेंट है। परमानेंट तो तभी है जब वो स्वर्ग लोक से धार जाए, यानी कि मोर्टालिटी, मृत्यु हो जाए, तो रिटर्न बैक नहीं है, है ना। तो आंसर क्या होगा? डी। अब इसमें प्लीज अपना अध्यात्म और स्पिरिचुअलिटी मत लेकर आइएगा, पर परमानेंट इज डेथ, ठीक है। तो आंसर होगा डी। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 56, ऐसा पैरासाइट जो किसी दूसरे पैरासाइट के ऊपर रहे, हाइपर पैरासाइट। ये दो चीजें आप अलग से पढ़ते हो, एक हाइपर पैरासाइट और एक ब्रूड पैरासिटिज्म, स्पेशल केसेस में हम ना। आंसर क्या होगा? डी।
आगे देखें question number 57, level of competition between species depends upon. देखो कितना भयंकर कंपटीशन है, ये किस चीज़ पे डिपेंड करेगा कि रिसोर्स कितने हैं। अगर रिसोर्स अनलिमिटेड है तो मे बी लड़ाई कम हो। population डेंसिटी वहाँ पर कैसी है, क्योंकि ज़्यादा population है तो ओवर population लिमिटेड रिसोर्स लड़ाई होगी होगी। ग्रुप इंटरेक्शन, उनका इंटरेक्शन कैसा है, क्या वो रिसोर्स पार्टीशनिंग करके मिलजुल के रह रहे हैं या फिर इंटरफेरेंस कंपटीशन। तो ये सारी चीज़ें डिसाइड करेंगी कि कंपटीशन कितना है, 1 2 3 ऑफकोर्स ये सारी चीज़ों में अब देखो तुम्हारे अंदर है, समझदारी से रहना है तो कंपटीशन कम हो जाएगा, नहीं रहना तो लड़ते रहना, तो वही बात होती है। ठीक है, आंसर होगा डी। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 58, एपीफाइट किसको कहते हैं? एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जो प्लांट के सहारे से ग्रो कर रहा है, उसके ऊपर बस सहारे से ग्रो कर रहा है, दैट इज इट। ठीक है, और ये हम किस में पढ़ते हैं, ये हमने किस में पढ़ा है? ये हमने ऑर्किड और मैंगो ट्री का एग्जाम्पल पढ़ा है कि मैंगो ट्री है, ऑर्किड को ग्रो करना है, वो मैंगो ट्री के सहारे से ग्रो कर रहा है, तो वो कोई मैंगो ट्री से कुछ ले नहीं रहा, वो कोई पैरासाइट नहीं है, वो बस उसका सहारा लेकर ग्रो कर जा रहा है। तो क्या इससे मैंगो ट्री को कुछ फर्क पड़ गया? वो तो अपना खड़ा है ना, पर उसको ये नहीं पता कि उसके स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की वजह से ऑर्किड ग्रो कर पा रहा है। किसी का फायदा हुआ, दूसरे को फर्क भी नहीं पड़ रहा। ये कमेंसेलिज्म में आता है, ये कमेंसेलिज्म में आता है। आंसर डी होगा, आंसर डी होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 59, you never see any cattle और गोट ब्राउजिंग ऑन कैलाट्रोपिस। ये डिफेंस में लिखा हुआ है प्रीडेशन में कि अपने प्रीडेटर से बचने के लिए जो प्रे होता है वो बहुत सारी चीज़ें करता है। तो अब हर्बीवोर्स जो है वो प्लांट खा जाएंगे। अब आँख का एक पौधा होता है कैलाट्रोपिस, अब उसको था कि सब आके मुझे खा जाते हैं, मुझे घास छोटा मैं लेवल का हूँ तो ये ब्राउजिंग करने आते हैं, मुझे खा जाते हैं। तो वो क्या सिक्रीट करने लगा, कार्डियक ग्लाइकोसाइड। अब वो इतना कड़वा है कि अब पता है उनको हर्बीवोर्स को कि इसको नहीं खाना, ये कड़वी चीज़ सिक्रीट कर। तो अपने डिफेंस में उसने कार्डियक ग्लाइकोसाइड सिक्रीट किया है ताकि कोई कैटल उसको ना खाए। आंसर होगा सी। ये फेमस एग्जाम्पल है, मल्टीपल चॉइस में भी आता है, multiple choice sorry match the following में भी आता है, याद रखना। ठीक है, आगे देखो question number 60, phenomenal and rapid increase of population in a short period. थोड़े से टाइम में और फिनोमिनल ग्रोथ दिख रही है। तो ये नॉर्मल नेचुरल इंक्रीज नहीं है, ये नॉर्मल ग्रोथ नहीं है, ये एक्सप्लोजन है, बम फटना है। population का एक्सप्लोजन ही हो गया कि भैया 10 साल में कहाँ के कहाँ पहुंच गए हम, एक्सप्लोड हो गया population का। तो that is population explosion, answer होगा सी। आगे देखो 61, in a population the condition at which the rate of addition of new members is more than the rate of individuals lost. एक ऐसी population जहां पर जहां पर जिस स्पीड से नए लोग आ रहे हैं, चाहे बर्थ से चाहे इमिग्रेशन से, नए लोग ज्यादा आ रहे हैं और पुरानों की डेथ कम है, उनसे, क्योंकि दोनों की स्पीड देखी, जिस स्पीड से लोस्ट हो रहा है या डेथ हो रहा है या इमिग्रेशन हो रहा है, उसके कंपैरिजन में बर्थ ज़्यादा है, एडिशन ज़्यादा है, ऑफकोर्स उस population का साइज इंक्रीज होगा। मान लो दस लोग लोग थे पहले वहाँ पे, ठीक है, अब कुछ टाइम बाद मैंने दस दिन बाद देखा और दस दिन में उनके वहाँ पर दो लोगों का जन्म हो गया, ठीक है, और डेथ केवल एक की हुई, तो अभी population कितनी हो गई, ग्यारह, तो दस से ग्यारह हो गई क्योंकि इंक्रीज हो गई, है ना। तो हम क्या कहेंगे कि ये ग्रोथ कैसी हो जाएगी, क्या ये फ्लक्चुएटिंग ग्रोथ है, क्या ये डिक्लाइनिंग, जीरो population ग्रोथ नहीं है, ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है। अब तो मैंने तो सिर्फ आपको सिंपल सा एग्जाम्पल दिया, पर वैसे अगर स्पीड ज़्यादा हो ना एडिशन होने के तो खूब ग्रोथ हो जाएगी, बी होगा आंसर। फ्लक्चुएटिंग ज़रूर है, लेकिन उस फ्लक्चुएटिंग में तो मुझे साफ साफ बता दिया ना कि बर्थ ज़्यादा है तो मुझे पता है ग्रोथ हो रही है, डिक्लाइन हो नहीं रहा तो आंसर एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होगा, आंसर बी हो जाएगा, है ना, क्लियर है, आंसर बी हो जाएगा। आगे देखो question number sixty two, periodic departure and return of an individual in a population is known as. Periodically वो डिपार्चर कर गया और फिर उसका रिटर्न भी हो गया, माइग्रेशन, ऐसा सिर्फ माइग्रेशन में होता है। बर्थ और डेथ तो परमानेंट होते हैं, पर माइग्रेशन में आप जा भी सकते हो, आप आ भी सकते हो, आप एमिग्रेंट भी बन सकते हो, आप इमिग्रेंट भी बन सकते हो, है ना। तो छोटे थोड़े टाइम के लिए गए कनाडा, पढ़ाई वढ़ाई करके वापस इंडिया आ गए। बी, अब कनाडा मैंने इसलिए बोला क्योंकि मैं पंजाबी हूँ, यू गॉट इट. आंसर क्या होगा, बी। आगे देखो question number sixty three, inter specific interaction arise from interaction of. Interspecific मतलब दो अलग अलग स्पीशीज, तो सेम स्पीशीज वाले ऑप्शन हटाओ। अब ये दो अलग अलग स्पीशीज में क्या सिर्फ दो लोग लड़ रहे हैं, यानी एक गोट और एक टोटोवाइज ने लड़ाई करी थी बस गैलापागोस आइलैंड पे? नहीं, पूरी population लड़ रही है, सिर्फ दो लोग आकर ऐसे सिर भिड़ाकर नहीं लड़ रहे हैं बेटा, पूरी population की लड़ाई होती है जब हम कंपटीशन की बात करते हैं कि किसकी population सर्वाइव करेगी किसकी नहीं। तो आंसर होगा, ठीक है, पूरी population है, दो लोग नहीं है सिर्फ। आगे देखो sixty four, predation is, it is an unnatural way of transferring of energy to higher trophic level. Predation unnatural क्यों है? प्रीडेशन तो बहुत नेचुरल है, ट्रॉफिक लेवल में एक दूसरे को खाता ही खाता है, तभी अगले ट्रॉफिक लेवल पर एनर्जी जाती है। तो ये कोई अननेचुरल नहीं है, ये बहुत नेचुरल तरीका है जिससे एनर्जी हायर ट्रॉफिक लेवल को जाती है, और ये नेचुरल बैलेंस के लिए बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं है। इनफैक्ट अगर प्रीडेशन ना हो तो दिक्कत है, प्रे स्पीशीज बहुत बढ़ जाएगी। तो आंसर बी होगा, आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन देखिए sixty five, competition for light, nutrients, space is most severe between. Competition ज़्यादा सीवियर होता है क्लोजली रिलेटेड में, क्योंकि उनका रिसोर्स सेम होता है, वो सेम चीज़ के लिए लड़ाई कर रहे होते हैं, तो क्लोजली रिलेटेड और अगर सेम एरिया में रह रहे हैं तब तो तबाही है ना। मुझे क्या लेना देना कि इंजीनियरिंग फील्ड में क्या चल रहा है।
आप नॉर्मल सी चीज़ है, आपको क्या लेना देना कि किस कौन जेई का टॉप रैंकर है, आपका कंपटीशन नीट वालों से, तो सेम एरिया सेम फील्ड में लड़ाई ज़्यादा होती है ना। तो स-, और ऊपर से अगर सेम एरिया के हैं, आपके, आपकी कॉलोनी में ही आपके रिश्तेदार की मासी की बेटी भी सेम एग्जाम दे रही है, तब तो बहुत कंपटीशन है। तो कंपटीशन सेम एरिया में तो बहुत ज़्यादा होता है और सेम स्पीशीज़ में भी बहुत ज़्यादा होता है। तो मैक्सिमम अगर मुझसे पूछोगे ना कि सीवियर कहाँ है, तो सीवियर क्लोजली रिलेटेड के बीच में होगा, वो भी उनमें जो सेम एरिया में ग्रो कर रहे हैं, आंसर बी होगा। आगे देखो ट्वेंटी सॉरी सिक्सटी सिक्स, इसीलिए मैं नंबरिंग पहले कर लेती हूँ क्योंकि मैं बहुत गुड़ गोबर करती हूँ इसमें। In which one of the following habitats does the diurnal temperature of soil surface vary most? Diurnal का मतलब समझते हो, नॉक्टर्नल हम रात के लिए बोलते हैं, डायर्नल वर्ड हम यूज करते हैं दिन और रात दोनों, है ना, हम दोनों की बात करें। तो डायर्नल टेम्परेचर जिसका वेरी करता हो, बेटा अगर आपने कभी डेजर्ट एरिया के आसपास कोई कभी ऐसे कैंपिंग करी हो या कभी कोई रहे हो, तो यहाँ ना बहुत ज़्यादा रिलीजियस प्लेसेस हैं। अगर आप चले जाओ जैसलमेर वाली साइड, बहुत सारे रिलीजियस प्लेसेस, तो वो, वो क्या करते हैं, वहीं पर डेजर्ट्स में ही, अ, टेम्पल के अराउंड टेंट्स लगा के लोग रहते हैं, ठीक है। आप तो वैसे भी गेट अवे पे भी आपने देखा होगा इंस्टाग्राम वगैरह पे, बट ऐसे जनरली हम लोग जाते हैं वहाँ पे रिलीजियस गेट अवे के लिए भी लोग जाते हैं। तो क्या है, दिन में डेजर्ट्स इतने हॉट हैं कि आप सर्वाइव नहीं कर सकते, वो रेत इतनी गर्म है कि अगर आप नंगे पैर चल देंगे तो पैर जल जाएगा, और रात को वही रेत बहुत ठंडी, बहुत ठंडी। तो ये जो सॉइल है, ये सॉइल का टेम्परेचर का वेरी करने का जो रेट है वो एक्सट्रीम है। दिन में जो रेत इतनी गर्म है वो रात को उतनी ही ठंडी हो जाती है कि वो लोग वहाँ पे उस रेत में सोते हैं बिना बिस्तर लगे, इट्स सो कोल्ड। तो ये वेरी करता है, डायर्नल वेरिएशन आपको दिखेगा डेजर्ट में, और ऐसा आपको सिर्फ डेजर्ट में ही दिखेगा। आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, question number 67, predators. Predators help to control prey population. जी हाँ, अगर प्रीडेटर ना हो तो प्रे पॉपुलेशन आसमान छू जाएगी। Biological control of weeds and pest, ठीक है, बिल्कुल खा जाएगा ना, क्योंकि अगर कोई वीड आ गया, जैसे पार्थेनियम आ गई थी, तो उसका नेचुरल प्रीडेटर लाओ तो आप उसे कंट्रोल कर लोगे। हाई स्पीशीज डाइवर्सिटी, जी हाँ, क्योंकि अगर प्रीडेटर प्रे को नहीं खाएगा तो कंपीटिंग प्रे स्पीशीज आपस में ही लड़ भिड़ लेंगी और आपस में ही कुछ ना कुछ स्पीशीज एलिमिनेट हो जाएगी, डाइवर्सिटी कम हो जाएगी, इसलिए प्रीडेटर का होना बहुत जरूरी है। आंसर होगा all of the above. Exactly ये रीजंस एनसीईआरटी में अलग अलग पैराग्राफ में दिए हुए हैं। आगे देखो question number 68, the type of population फिर pre reproductive animal occur in large number. अगर प्री रिप्रोडक्टिव ज्यादा है मतलब बच्चे ज्यादा है, बच्चे ज्यादा है मतलब बहुत बच्चे पैदा हो रहे हैं, तो ऑफकोर्स वो ग्रोइंग पॉपुलेशन, डिक्लाइनिंग नहीं है, स्टेबल नहीं है, वो एक ग्रोइंग पॉपुलेशन है क्योंकि बच्चे खूब हैं वहां पे। इंडिया को ही देख लीजिए, आंसर होगा डी, गली गली में बच्चा है। सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं, given population growth curve represent the logistic growth curve. हमें पता है वो वेरलूस्ट वेहरल्स्ट पर्ल लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व है ना, और इसके अंदर हमसे एबीसी के बारे में पूछ रहे हैं। ए क्या है, this is the stationary phase कि अब ग्रो नहीं करेगा।
बी क्या है? This is known as the log phase, जब एक बार के लिए एक्सपोनेंशियली ग्रो कर रहा था। और सी क्या है? लैग फेस होता है, जब स्टार्टिंग में यूज टू हो रहा होता है वो ऑर्गेनिज्म एनवायरनमेंट के। तो ए स्टेशनरी होता है, बी वाला लॉग है, सी वाला लैग है, उल्टा लिखा हुआ है, प्लीज क्वेश्चन ढंग से रीड करिएगा, आंसर सी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 70। Pollinator mutualism are special interaction involving dash which receive food for a place to lay eggs और a place to lay eggs, sorry. तो जो पॉलिनेटर वाली म्यूचुअलिज्म आप पढ़ते हो, चाहे फिग ट्री और वैस्प वाली हो, चाहे प्रोन्यूबा एंड युक्का मोथ वाली हो, आपने क्या पढ़ा है कि बेटा उस, उस मोथ को, उस इंसेक्ट को एक तो खाना मिल रहा है उस फ्रूट से, और अपने एग ले करने की जगह मिल रही है, अपने डेवलपिंग लार्वा के लिए न्यूट्रिशन मिल रहा है। And dash which receive pollen from the other kind. Pollen किसको मिल रहा है? प्लांट को। वो पोलन लेने के लिए तो ये सब कर रहा है, वो इंसेक्ट को कह रहा है तुम मुझे बस पोलन ला के दो, मुझसे तुम रहने की जगह ले लो, मुझसे तुम खाना ले लो, मुझसे तुम डेवलपिंग एग के लिए न्यूट्रिशन ले लो, मुझसे तुम ओवी पोजिशन के लिए जगह ले लो, मैं सब देने को तैयार हूँ, बस मुझे पोलन ला के दो। तो आंसर क्या हो जाएगा? अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 71। आपको डायग्राम दे रखा है कि टाइम के साथ population का साइज ऐसे ग्रो किया है, ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व है, है ना, ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व है। आपने पढ़ा है दो ग्रोथ कर्व, एक एक्सपोनेंशियल एक लॉजिस्टिक। अगर रिसोर्स अनलिमिटेड हो तो हम कहते हैं जे शेप्ड कर्व मिलेगा, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व मिलेगा। तो ये जे शेप्ड भी है, आंसर होगा डी। देखो दोनों ही ऑप्शन हमें मिल गए, आंसर क्या होगा यहाँ पे? आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन देखिए 72, कौन सा मॉडल है जिसे रियलिस्टिक मानते हैं? बेटा जी लॉजिस्टिक, लॉजिस्टिक लॉजिकल, ये लॉजिकल है कि ठीक है, समझ में आता है कि पहले थोड़ा लैग, फिर लोग, फिर रुक गया। ऐसा कैसे कि भैया चलता ही जा रहा है, चलता, ऐसा नहीं होता। रिसोर्सेस अनलिमिटेड नहीं होते। ज़्यादा लॉजिकल क्या है कि रिसोर्स लिमिटेड है और लॉजिस्टिक मॉडल बनाओ, आंसर होगा जी ए। आगे देखिए question number 73, many parasites have evolved to be dash in such a way that both host and parasite tends to dash. बहुत सारे पैरासाइट्स जिस भी होस्ट पे डिपेंड करते हैं वो अपने होस्ट को लेकर बहुत स्पेसिफिक है कि भैया मुझे तो यही होस्ट जमता है और कोई नहीं चाहिए, है ना, मुझे इसी होस्ट की बॉडी के अंदर रहना है। तो अगर उसका होस्ट इवॉल्व होगा, पैरासाइट को भी अपने होस्ट के साथ को इवॉल्व करना पड़ेगा एक साथ ना। तो क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि दोनों होस्ट और पैरासाइट को को इवॉल्व करना पड़ेगा। आंसर तो आ गया, that is if the host evolve special mechanism for rejecting और रेजिस्टिंग द पैरासाइट। अगर कल को एवोल्यूशन में होस्ट ने कुछ ऐसा कर दिया कि वो अपने पैरासाइट को रिजेक्ट कर पाए, रेजिस्ट कर पाए, तो पैरासाइट को भी इवॉल्व करके कोई ऐसा मैकेनिज्म लाना पड़ेगा ताकि वो अपने होस्ट के इस तरीके को काउंटरएक्ट करके न्यूट्रलाइज कर सके, तभी तो वो उस होस्ट में रह पाएगा ना बेटा। तो ऑफकोर्स आंसर क्या आएगा? बी।
73 का आंसर क्या होगा? अगला क्वेश्चन देखें 74। Some species of insect and frogs are cryptically coloured, है ना, इंसेक्ट्स और फ्रॉग अपना कलर बैकग्राउंड जैसा कर लेते हैं अपने प्रीडेटर से बचने के लिए, इसे हम कैमोफ्लेज कंडीशन। कुछ एनिमल्स पॉइजनस हो गए हैं, हमें, हमें मत खाओ, हम पॉइजनस हैं। इसका एग्जाम्पल भी ये रहा, मोनार्क बटरफ्लाई डिस्टेस्टफुल होती है, वाइसरो इसकी मिमिक्री करती है, तो जी हाँ ये भी है। The above adaptations are against which type of interaction, अपने प्रीडेटर से बचने के लिए कर रहे हैं, ये प्रीडेशन नहीं चाहते इसीलिए ये ऐसा कर रहे हैं। आंसर ए होगा, आंसर ए होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 75, zero growth of a population is indicated by. Zero growth मतलब क्या? की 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 reproductive individual is equal to pre reproductive, bell shaped curve बनेगा। जब प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव बराबर है और ओल्ड एज कम है तो ऐसा कर्व बनता है, इसको हम लोग बोलते हैं स्टेबल ग्रोथ। स्टेबल population के अंदर ना बढ़ रहा है ना कम हो रहा है, ग्रोइंग में बढ़ रही होती है population, डिक्लाइनिंग में कम हो रही होती है, स्टेबल में स्टेबल है। तो अगर मुझे जीरो ग्रोथ करनी है, मतलब मैं स्टेबल की बात कर रही हूँ, स्टेबल में बेल शेप कर्व बनता है और बेल शेप कर्व में रिप्रोडक्टिव एंड, अ, अपना प्री रिप्रोडक्टिव सेम होता है। आंसर सी होगा, आंसर सी होगा। ऐसे आंसर पे पहुंचना है बेटा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 76, एग्जॉटिक स्पीशीज, जो बाहर से आई स्पीशीज है ना उन्हें हम एग्जॉटिक बोलते हैं। तो क्या एग्जॉटिक और एक्सटिंक्ट एक बात है? जी नहीं। क्या ये एलियन है? ठीक है। नॉन इंडिजीनियस है? ठीक है। नॉन नेटिव है? ठीक है। नेटिव नहीं है, यहाँ की नहीं है, बाहर से आई है, तो आप इन्हें alien, non native, non individual indigenous कह सकते हैं। 2, 3 एंड 4 करेक्ट है, आंसर बी होगा, आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 77, चलिए predators also help in dash species diversity. Predator की वजह से स्पीशीज डाइवर्सिटी मेंटेन रहती है क्योंकि ये प्रे स्पीशीज के बीच में कंपटीशन कम करते हैं। In a community by dash the intensity of competition among competing prey species reduce. जो आपस में प्रे स्पीशीज लड़ाई कर रही है ना, उनके बीच का कंपटीशन थोड़ा सा कम हो जाएगा प्रीडेटर अगर उसको खा जाएगा, ठीक है। वरना प्रीडेटर नहीं है तो दोनों प्रे स्पीशीज आपस में लड़ रही हैं और जो ज़्यादा स्ट्रांग होगी, जो फिट होगी, वो दूसरे की डाइवर्सिटी को कम कर देगी क्योंकि वो स्पीशीज खत्म हो जाएगी, है ना। तो आंसर होगा बी। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 78, चलिए मोनार्क बटरफ्लाई बहुत डिस्टेस्टफुल होती है अपने अगली लुक की वजह से, नहीं, केमिकल सिक्रीट कर रही हैं, वो ऐसा केमिकल सिक्रीट कर रही हैं, पॉइजनस सा केमिकल सिक्रीट कर रही हैं। अच्छा, अब poison secreted by their special gland, chemical ही आएगा बेटा, एनसीईआरटी की जहाँ तक वर्डिंग है कि केमिकल सिक्रीट करती हैं जिसकी वजह से ये डिस्टेस्टफुल है, हम डायरेक्टली पॉइजन की बात नहीं ना, तो आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 79, बेल शेप्ड पिरामिड, अभी बताया था मैंने आपको, इस कंडीशन में प्री रिप्रोडक्टिव और, अ, रिप्रोडक्टिव सेम होते हैं, तो number of pre reproductive reproductive almost equal होते हैं और जो पोस्ट रिप्रोडक्टिव होते हैं वो कम है, है ना, प्री और रिप्रोडक्टिव सेम है, जो पोस्ट है वो थोड़े से कम है, तो दोनों ए एंड बी करेक्ट होगा, आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 80, चलिए नॉन लिमिटिंग कंडीशंस प्रोवाइड कर दूं, मतलब रिसोर्स लिमिटिंग है नहीं, जितने चाहिए उतने रिसोर्स लो, तो ऑफकोर्स कंपटीशन कम हो जाएगा, बहुत बर्थ रेट बढ़ जाएगा, नेटालिटी इंक्रीज हो जाएगी, मोर्टेलिटी डिक्रीज हो जाएगी, एमिग्रेशन इंक्रीज हो जाएगा। नहीं भाई कोई क्यों ही जाएगा जब सब कुछ मिल रहा है यहाँ पे, तो कैन नॉट बी डिटरमाइंड ऐसा नहीं है, मोर्टेलिटी इंक्रीज होगी ऐसा नहीं है। अगर आप एक एरिया में बेटा अनलिमिटेड रिसोर्स कर दो, तुम सारे डॉक्टर्स बन सकते हो, तो उस एरिया में लोग क्यों नहीं जाएंगे? जाएंगे ना, उनको हर तरीके का रिसोर्स मिल रहा है, सारे अमीर हो पा रहे हैं, ऑब्वियसली वहाँ पे बर्थ ज़्यादा है, डेथ कम है, आंसर ये होगा, है ना। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 81, चलिए। Many xerophytic plants have thick cuticle on leaf epidermis and sunken stomata. उनके अंदर जेनेटिकली होता है, उन्होंने जीन में ऐसा मॉडिफिकेशन कर रखा है कि भैया ड्राई कंडीशन में रहना है, तो क्यूटिकल थिक कर रखा है, स्टोमेटा संकन कर रखा है। Some xerophytic plant have special photosynthetic pathway, उनके अंदर कैम पाथवे होता है और उसमें भी स्टोमेटा बंद ही है दिन में। ऑफकोर्स हम इसके बारे में पढ़ते हैं, ये बात ठीक है। ओपंशिया के पास स्पाइन्स हैं एंड फोटोसिंथेटिक फाइलोक्लेड स्टेम भी उसके पास प्रेजेंट है, जी हाँ। ये सारी अडेप्टेशंस जेनेटिकली फिक्स्ड हैं इन ऑल ऑर्गेनिज्म। देखो ऑफकोर्स जेनेटिकली फिक्स्ड है, पर ना दिक्कत क्या है, मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन भी है, क्योंकि स्पाइन जो है ना वो मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन, इन्होंने अपनी लीफ को मॉडिफाई कर कर स्पाइन बना लिया, ये इनकी मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन। तो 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 तो, तो फ्लैट स्टेम्स का होना, स्पाइन्स का होना, ये तो मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन है ना। ये कैम पाथवे फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन है, ये जेनेटिकल है। And all adaptations are genetically fixed in all organism. लो ठीक है, अब तो क्लियर हो गया, ये तो पक्का ही गलत है, तो वन टू थ्री ही होगा बेटा, आंसर डी ही होगा। ऑल तो वैसे ही गलत हो गया ना, तो चलो ठीक है, अब हम सॉर्टेड है, आंसर डी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 82, competition is best defined as a process in which the fitness of one species, जिसको हम आर के वे में कैलकुलेट करते हैं, intrinsic rate of natural increase, is significantly. ये इंटरफेरेंस कंपटीशन की बात करें कि जब दो लोगों के बीच में कंपटीशन है ना, तो एक की प्रेजेंस में दूसरा कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक स्पीशीज की fitness is significantly lower in the presence of another superior species. अगर उसके सामने उससे सुपीरियर स्पीशीज आ जाए तो फिटनेस कम हो जाएगी, वही तो कंपटीशन है ना आपस में। तो आंसर क्या होगा, ठीक है, इक्वल नहीं रहेगी, कम हो जाएगी। आगे देखो question number 83, interspecific interaction, interspecific interactions could be, ये जितना भी आप पढ़ रहे हैं ना, चाहे parasitism, predation, competition, mutualism, commensalism, ये सब इंटरस्पेसिफिक इंटरेक्शन। तो ये तो डेट्रीमेंटल भी होते हैं, ये न्यूट्रल भी होते हैं, ऑफकोर्स ये दोनों तरीके के होते हैं, ये बेनिफिशियल भी होते हैं, ये डेट्रीमेंटल भी होते हैं, ये न्यूट्रल भी होते हैं, तीनों तरीके के होते हैं। आंसर होगा सी। तभी तो आप पढ़ते हो बेटा कि नेगेटिव इम्पैक्ट भी है, जीरो इम्पैक्ट भी है, प्लस इम्पैक्ट भी है, तीनों चीज़ें होती हैं। वैसे यहाँ पर आंसर सी।
आगे देखो क्वेश्चन नंबर 84, रिप्रोडक्टिव फिटनेस को डार्विनियन फिटनेस भी कहते हैं। डार्विन को एक ही फिटनेस समझ में आती थी, रिप्रोडक्टिव फिटनेस। उन्होंने कहा था कि तुम एवोल्यूशन में तुम्हें जो मोस्ट एफिशिएंट तरीका सूझ रहा है अपनी रिप्रोडक्टिव फिटनेस लाने का, अपना बायोटिक पोटेंशियल बढ़ाने का, कर लो। आर सेलेक्टेड बनना है बन जाओ, के सेलेक्टेड बनना है बन जाओ, पर फिट हो जाओ तुम, है ना? तो ये डार्विन ने हमें बताया था, आंसर ए होगा। अगला क्वेश्चन देखिए 85, ये पता है लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन में लिखा हुआ है एनसीईआरटी में, देख सकते हो। अच्छा 85, म्यूचुअलिज्म, दोनों को फायदा, प्लस प्लस, ये तो वो वाली कंडीशन है भैया कि जिएंगे किस तो साथ जिएंगे और मरेंगे तो साथ मरेंगे, ठीक है। 86 क्वेश्चन देखते हैं, नियरली कितना परसेंट है टोटल इंसेक्ट्स का जो फाइटोफेगस है, मतलब जो प्लांट डिपेंडेंट है, कितना होता है? 25%, है ना। कितना पढ़ रहे हैं बेटा? 25%। अगेन एनसीईआरटी की वर्डिंग है ये, आंसर होगा ए। अब कुछ चीज़ें तो आपको एनसीईआरटी की डायरेक्ट आनी चाहिए। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 87, इसमें से कौन सा एक पोटेंट फोर्स है ऑर्गेनिक एवोल्यूशन का? इंटरस्पेसिफिक कंपटीशन, गोज ने बताया कंपटीशन में, ये potent force for organic evolution is interspecific competition, answer होगा ए। ठीक है, आगे देखो क्वेश्चन नंबर 88, एंडोपैरासाइट वो होते हैं जो होस्ट के सरफेस पे रहते हैं, नहीं, उन्हें हम एक्टोपैरासाइट कहते हैं। जो मलेरियल पैरासाइट है, जो कि प्लास्मोडियम है आपका, और ट्रिपैनोसोमा, ये दोनों एंडोपैरासाइट है, हाँ ये दोनों एंडोपैरासाइट है। तो असर्शन फॉल्स है, रीजन ट्रू है, डी होगा। असर्शन फॉल्स है, रीजन ट्रू है, डी होगा, ठीक है, बिल्कुल। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 89, मैक आर्थर की जो वाबलर वॉबलर्स थी, चिड़ियां थी उनकी, they were able to avoid competition and coexist. वो बहुत समझदार थी, वो एक साथ रह पाई due to behavioural differences in their foraging activities, मतलब जो वो खाना खाने जाती थी ना, उसमें उन्होंने अपना बिहेवियरल पैटर्न अलग कर लिया, अपनी ब्रांच अलग अलग डिसाइड कर लिया, अपना टाइम अलग अलग डिसाइड कर लिया, ताकि कॉम्पिटिशन रिड्यूस हो सके। आंसर होगा ए, ठीक है, आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन देखिए 90, मलेरियल पैरासाइट की बात कर रहे हैं। मलेरियल पैरासाइट को क्या चाहिए? एक वेक्टर चाहिए। वो खुद प्रोटोजोआ है, वो खुद एक प्रोटोजोआ है जो आप प्रोटिस्टा में पढ़ते हो, वो एक स्पोरोजोन है। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहे हो, उसको क्या चाहिए? तो उसको ट्रांसमिट करने के लिए एक व्हीकल चाहिए, एक मस्किटो वेक्टर चाहिए, फीमेल एनाफिलीज हम लोग पढ़ते हैं। तो आंसर क्या होगा? ए। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 91, पैरासाइट में अफेक्ट, पैरासाइट की वजह से जिस भी होस्ट में वो पैरासाइट जाएगा उस होस्ट का सर्वाइवल खराब हो सकता है, क्योंकि वो उस पर पूरा डिपेंडेंट हो गया, अंदर से उसको सक कर रहा है। रिप्रोडक्शन अफेक्ट हो सकता है, ग्रोथ अफेक्ट हो सकती है, बिल्कुल बेटा धीरे धीरे अंदर से होस्ट को खोखला कर देता है, पैरासाइट लंबा रह जाए तो आंसर डी होगा, आंसर डी होगा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 92, कुकू एंड क्रो, कोयल और कौवे की बात आ गई, किसमें एग्जाम्पल पढ़ते हो आप? ब्रूड पैरासिटिज्म में, है ना। तो ये ब्रूड पैरासिटिज्म में है, आंसर डी होगा। ये जो कोयल है ये बहुत शातिर किस्म की होती है, ये क्रो के नेस्ट में अंडा रख देती है और क्रो बेचारा जो है वो पालता है इसको पूरा, और उसके एग की तरह दिख भी रहे हैं उसके एग, और बाद में उसके एग जब बाहर निकलते हैं, हैचिंग होती है, जो चूज़े बाहर निकलते हैं वो उन्हीं को लात मार के और खुद रह लेते हैं आराम से, ठीक है। तो वो पूरा टाइम उस अपने अंडे समझ के उनको वार्मथ देती है और उनकी उनकी नेस्टिंग करती है, उनको उनको नरिशमेंट दे रही है, उनका ध्यान रख रही है, उसको पता ही नहीं है कि मेरे अंडे नहीं है। That is brood parasitism, answer D होगा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 93 क्या लिखा हुआ है, cattle egret and grazing cattle. ये तो मैं बता चुकी हूँ ना आपको, ग्रेजिंग कैटल और cattle egret perfect example commensalism का है ना। उसको पता नहीं लग रहा है कैटल को, वो कुछ मदद कर रही है इग्रेट की, पर इग्रेट की मदद हो जा रही है, तो अपने आप से ढूंढना नहीं पड़ रहा, क्योंकि जब वो घास हिल रही है तो वो छोटे छोटे कीड़े बाहर आ रहे हैं और वो खा जा रही है उनको। तो आंसर डी होगा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 94, जो मेडिटेरेनियन ऑर्किड है Ophrys, that employs dash to get pollination done by species of bee. Colpa bee से उसको पॉलिनेशन करवानी है, तो वो उसकी एक पेटल उस ऑर्किड की फीमेल कॉल्पा भी बन जाती है। मेल बेचारा आता है पॉपुलेशन करने, कॉपुलेशन होता नहीं, शूडो कॉपुलेशन होता है, पर उस चक्कर में जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो दूसरे फ्लावर पर गिर जाते हैं, पॉलिनेशन हो जाता है, और वो पॉलन उस बी से चिपक भी जाते हैं। फिर बी जब दूसरे प्लांट पे जाती है तो पॉलन ले जाती है, लेकिन बी को धोखा दिया जाता है। तो दिस इज सेक्सुअल डिसीट, उसके साथ धोखा हुआ है, और इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, शूडो कॉपुलेशन। आंसर क्या होगा, बी, हाँ, सेक्सुअली धोखा हुआ है तो सेक्सुअल डिसीट कहते हैं। आगे देखो question number 95, predators maintain prey population under control. जी हाँ, रेगुलेट करके रखते हैं। Predators reduce the intensity of competition among competing prey species, बिल्कुल ठीक बात है। पर इस अगर जब जब प्रीडेटर्स, हम ऐसा कह रहे हैं ना कि उनकी वजह से प्रे स्पीशीज आपस में कंपटीशन नहीं कर रही, तो इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से डाइवर्सिटी मेंटेन होगी। इस रीजन का असर्शन क्या होना चाहिए था कि प्रीडेटर्स प्रे स्पीशीज की डाइवर्सिटी मेंटेन करते, लेकिन असर्शन क्या था कि प्रीडेटर्स प्रे पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखते हैं। इसका रीजन होना चाहिए था कि हाँ भैया प्रीडेटर प्रे को खा जाएगा तो ऑफकोर्स प्रे का नंबर अंडर कंट्रोल। तो ये रीजन करेक्ट है, असर्शन करेक्ट है, पर ये इसका रीजन नहीं, इसका रीजन नहीं है। आप एनसीईआरटी रीड करेंगे तो आप और बेटर तरीके से इसको समझ पाएंगे, ये इसका रीजन नहीं है। इसका रीजन तो ये होता कि हाँ भैया प्रीडेटर प्रे को खा गया, बात खत्म। या इसका असर्शन ये होता कि प्रीडेटर प्रे में स्पीशीज डाइवर्सिटी मेंटेन करके रखता है। ये दो अलग अलग चीजें। आंसर क्या होगा? अगला क्वेश्चन देखते हैं 96, what is common in predation, parasitism and commensalism? क्या ये सारी बेनिफिशियल है? नहीं, क्योंकि आप जानते हो प्रीडेशन प्लस जीरो है, तो एक का फायदा है दूसरे का, सॉरी प्लस नेगेटिव है, एक का फायदा है दूसरे का नुकसान है। पैरासिटिज्म भी प्लस माइनस है, एक का फायदा दूसरे का नुकसान है। कमेंसेलिज्म प्लस जीरो है, ठीक है। तो ना तो सारे बेनिफिशियल हैं ना ही सारे हार्मफुल हैं, पर हाँ interacting species live closely together. अगर आप चाहते हैं एक population से दूसरी population को अफेक्ट हो तो इंटरैक्ट तो करवाओगे ना, तो हाँ इनमें इंटरैक्शन है, ये पास पास हैं, इनमें इंटरैक्शन है, पर इनमें से दो ऐसी हैं जिसमें एक का फायदा दूसरे का नुकसान है और एक ऐसा है जिसमें दूसरे को फर्क नहीं पड़ रहा। तो आंसर क्या होगा? सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं 97। Which of the following is morphological adaptation used by plant to save itself from predators? Thorns बेटा, ग्लाइकोसाइड फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन हो जाएगा, कुछ केमिकल बना रहा है वो, कैफीन भी केमिकल बना रहा है वो, तो मॉर्फोलॉजिकल जो थोन्स उसने बना रखे हैं वो उसका मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा? ए। और सिर्फ मॉर्फोलॉजी पूछी थी, यानी जो बाहर से आपको दिख रहा है। आगे देखो 98, American lakes visiting flamingos and resident fish. American lake में वहाँ पे कुछ फिशेज रहती हैं और फ्लेमिंगो सिर्फ विजिट करने आए, लेकिन वहाँ दोनों का कॉमन फूड था जू प्लैंकटन। एनसीईआरटी के पैराग्राफ में दोनों को जू प्लैंकटन खाना था, ये हटा दो। फ्लेमिंगोज आए उनको भी खाना था और जो फिशेज रहती थी उनको भी खाना था। इन द लेक रिसोर्सेज, अच्छा ये फुल स्टॉप है, resources dash limiting for competition. Competition के लिए ज़रूरी नहीं है कि रिसोर्सेज लिमिटिंग हो, रिसोर्सेज नीड नॉट बी, ज़रूरी नहीं है कि रिसोर्सेज लिमिटिंग हो तभी लड़ाई हो रही है, कभी कभी रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा है फिर भी लड़ाई हो रही है, ठीक है, वो हम इंटरफेरेंस कॉम्पिटिशन में। तो resources need not be limiting for competition to occur. In interference competition the feeding efficiency of one species might be dash due to interfering and inhibitory presence of other species. दूसरे स्पीशीज के सिर्फ प्रेजेंट होने से उसने कुछ नहीं किया, रिसोर्स बहुत सारे थे, लेकिन हम कह रहे हैं कि उसने इंटरफेयर कर दिया, इंटरफेरेंस कॉम्पिटिशन, रिसोर्स बहुत सारे थे, सिर्फ उसकी प्रेजेंस से जो दूसरा है वो थोड़ा सा इंफीरियर हो गया, तो उसने उसकी फीडिंग एफिशिएंसी को रिड्यूस कर दिया। आंसर होगा बी। आंसर हमें वैसे भी पहले भी मिल गया था, तो रिसोर्सेज अबंडेंट होने से भी फर्क नहीं पड़ता इंटरफेरेंस कॉम्पिटिशन। दो अलग अलग लाइनें हैं, आंसर बी हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 99। चलिए लैग तो नहीं कर रहे हैं ना हम? आई होप हम लैग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 99, in bacteria, fungus, lower plant various of thick walled spores, इन सब में स्पोर्स बनते हैं प्रोटेक्शन के लिए, जो इन्हें सर्वाइव करने में मदद करते हैं। तो स्पोर्स बनते हैं, स्पोर्स दो ऑप्शन में, इसे मैं हटा देती हूँ। To survive unfavourable condition, of course favourable क्यों, आंसर तो आ गया। अनफेवरेबल कंडीशन में सर्वाइव करने के लिए ये सारे स्पोर्स बना लेते हैं, ठीक है। These germinate on availability of suitable environment, environment दोगे तो दोबारा जर्मिनेट कर जाएंगे। हायर प्लांट्स में dash and some other vegetative reproductive structure serve as means to tide over periods of stress. Plants seeds बनाते हैं, सीड सीड्स ही डिस्पर्स करते हैं। सीड में सीड कोट है, सीड कोट प्रोटेक्टेड रहेगा, वाइबल रहेगा, जब सिचुएशन होगी तब वो जर्मिनेट करेगा। तो प्लांट के पास सीड्स हैं, आंसर आएगा ए। वैसे तो आंसर अपना पहले भी आ गया था, आंसर होगा ए।
वही डिस्पर्स करेंगे, फेवरेबल कंडीशन में जर्मिनेट, आंसर ये होगा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 100। अच्छा, biochemical adaptation are seen in organism living in great depth of ocean to face crushing pressure. इतने हाई प्रेशर में रहने वाली, अ, कुछ फिशेस हैं, तो उनके पास, अम, इतने, अम, आप ये कह लो कम टेम्परेचर में या इतने हाई प्रेशर में रह रही हैं, तो उस वैसा प्रोटीन वैसा एंजाइम उनके पास। तो हाँ, ये बायोकेमिकल अडेप्टेशन करते हैं क्योंकि अपनी बायोकेमिस्ट्री बदलते हैं, अपने मॉलिक्यूल्स बदलते हैं, तो ये तो ठीक बात है। Allen rule is associated with mammals living in colder climate. Allen कहते थे कि जो मैमल्स कोल्डर क्लाइमेट में रहते हैं उनकी एक्सट्रीमिटीज छोटी हैं, कान हाथ छोटे रहेंगे ताकि कम हीट का लॉस हो, तो ये ठीक है। Uh, altitude sickness is caused because of body not getting enough oxygen due to low atmospheric pressure at high altitude. High altitude पे प्रेशर कम, सॉरी प्रेशर ज़्यादा, ऑक्सीजन कम, लो, लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, इनफ ऑक्सीजन मिल नहीं रही है और अल्टीट्यूड सिकनेस हो रही है, ठीक है। Desert lizard lack behavioural means to manage their body temperature. बेटा डेजर्ट लिजर्ड को आता ही सिर्फ बिहेवियरल मीन है और तो कुछ उसको आता ही नहीं है, तो ये तो गलत हो जाएगा। तो 4 वाले सारे ऑप्शन हटा दो, आंसर आ जाएगा ए, आंसर आ जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखिए 101, करेक्ट बताना है आपको। population में birth rate death rate refers to per capita birth and death respectively. जी हाँ, population में बर्थ रेट और डेथ रेट को आप per capita birth per capita death बोलते हो। नेचर में we rarely find isolated single individual. ऐसा क्वेश्चन आपने देखा था कि प्लांट को तो सब कुछ आता है फिर भी वो अकेला नहीं रह सकता, तो आइसोलेशन नहीं मिलेगा, इंटरैक्शन मिलेगा, ठीक है। The size of population for any species is a stable phenomena नहीं, एनसीईआरटी हमें साफ-साफ बताती है कि population साइज बहुत ही डायनामिक है, स्टेबल नहीं होता वो, तो स्टेबल तो नहीं होता वो। Ecological effect of any factor on a population growth are generally reflected in its size या population डेंसिटी। अगर बिल्कुल population ग्रोथ के जितने भी इकोलॉजिकल इफेक्ट हैं उससे उस डेंसिटी पे फर्क पड़ेगा, ग्रोथ से डेंसिटी पे बिल्कुल फर्क पड़ेगा। तो 1, 2 एंड 4 करेक्ट है बेटा, आंसर डी होगा। 1, 2 एंड 4 करेक्ट है, आंसर डी होगा, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 102, when Darwin spoke of struggle for existence, जब वो बोलते थे स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस या सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, तो वो कन्विंस थे एक चीज को लेकर। किस चीज को लेकर कन्विंस थे? Intra specific competition is a potent force of organic evolution. ऐसा क्वेश्चन अभी देखा है हमने, डार्विन ने बोला था inter specific competition is the potent force for organic evolution. Directly NCERT की लाइन है, वो इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन पे प्रेशर डाल, उसकी वजह से फाइट होगा, वेरिएशन आएगा और फिट सर्वाइव करेगा, फिटेस्ट सर्वाइव करेगा, वहां से स्पीसिएशन होगा, नया ऑर्गेनिज्म, वहां से एवोल्यूशन होगा, ऐसा उनका। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 103, इसमें से कौन सी बात एक स्पीशीज के लिए ट्रू नहीं है? स्पीशीज आपस में इंटरब्रीड कर सकती है, बिल्कुल हमें अर्नस्ट मेयर ने बताया था। Variations occur among members of a species, बिल्कुल वेरिएशन भी होते हैं उनमें। Single individual of any species are rarely found isolated, ये तो अब हम बहुत बार देख चुके हैं। अगर एक स्पीशीज है हम होमोसेपियंस की, तो उसमें मैं अकेली नहीं रहूंगी, वी आर सोशल एनिमल, मुझे और भी लोग चाहिए, मुझे कॉलोनी में रहना है, है ना। मेजॉरिटी ग्रुप्स की तरह ही रहना चाहते हैं, जी हाँ। Gene flow does not occur between population of a species, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सोचो कल को यहाँ पर कोई कैलामिटी आ जाए, हमको शिफ्ट करना पड़ जाए, फिर तो हमारा जीन उधर जाएगा ना, तो जीन फ्लो होता है। ये कहना कि जीन फ्लो नहीं होता ये गलत है, आंसर डी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं 104। चलिए, any species growing dash under unlimited resource condition, अगर एक कोई स्पीशीज है और उसको आप अनलिमिटेड कंडीशंस दे दोगे रिसोर्स की, तो एक्सपोनेंशियल वाला कर्व बनता है, तो वो एक्सपोनेंशियली ग्रो करेगा और एकदम एनॉर्मस डेंसिटी ले लेगा बहुत कम टाइम में, है ना। तो इन दोनों ऑप्शंस को मैं हटा दूं। Darwin showed how even dash growing animal like elephant, elephant तो बहुत धीरे धीरे ग्रो करता है, है ना, it is a slow growing, it is a slow growing animal, वो भी एनॉर्मस नंबर में पहुंच जाएगा अगर कोई चेक ना रखा गया। उसको भी अगर आपने 2 से 4, 4 से 8 होने दिया, मतलब अपनी स्पीड से ग्रो करने दिया और कोई चेक नहीं रखा, बहुत सारे बच्चे वो पैदा करने लग गया, तो वो भी बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाएगा ना। और ये जो कैरेक्टरिस्टिक होता है एक organism का, वही उसकी बायोटिक पोटेंशियल होती है। ये बात तो हम कर चुके हैं, ये बात तो हम कर चुके हैं कि एक organism में कितनी एबिलिटी है रिप्रोड्यूस करने की, वो उसकी बायोटिक पोटेंशियल है, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 105, ग्रोथ में के क्या होता है? के आपने कहाँ पढ़ा है? के आपने लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व में पढ़ा है, जहां आपने D N by D T is equal to R N K minus N by K, ये के वहाँ की कैरिंग कैपेसिटी है कि कोई भी आप population लेंगे एक एरिया में, उस एरिया की कैपेसिटी है कि भैया इतना न्यूट्रिशन है, इतना रिसोर्स है, इतना ही मैक्सिमम population बढ़ेगी, उससे ज़्यादा नहीं। तो उनका ना ये ऐसे टॉप कैप लगा हुआ है, ये इनका के है, ये इनका कैरिंग कैपेसिटी, ये इनका कैरिंग कैपेसिटी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर, यहाँ क्या होगा, आंसर होगा सी। आगे देखो question number 106, the population of an insect species shows an explosive increase in number during rainy season. बारिश का मौसम आया और कीड़ों ने भैया बहुत ही बच्चे पैदा कर लिए, खूब एक्सप्लोसिव इंक्रीज हुआ है, followed by its disappearance at the end of season. और बारिशें खत्म तो वो ठप से खत्म होते हैं। तो उनका ना ग्रोथ ऐसा है, ऐसे ग्रो करे और ऐसे ही खत्म। तो इनका आर बहुत ज़्यादा है, ये आर सेलेक्टेड स्पीशीज है, कम टाइम में ज़्यादा ग्रो करते, पर ये स्टेबल नहीं है, ये मर भी जल्दी जाएंगे, इसलिए इन्होंने नंबर बढ़ा लिया ताकि हमारा नाम बना रहे। इन्हें पता था कि जितना जल्दी हम ग्रो कर रहे हैं उतना जल्दी हम ठप से खत्म भी हो जाएंगे, तो इन्होंने हाई नंबर के बच्चे पैदा किए, इतने नंबर के कि अगर हम ठप से खत्म भी हो जाएंगे तो कुछ बच जाएगा।
यही तो डार्विन ने कहा था, तुम्हें जो मोस्ट एफिशिएंट तरीका समझ में आ रहा है तुम चुन लो। आर सेलेक्टेड बनना है आर सेलेक्टेड बन जाओ, के सेलेक्टेड बनना है के सेलेक्टेड बन जाओ, तुम देख लो, वो बात है, ठीक है। अच्छा, तो ये जो कीड़ों की बात करें ना बेटा, ये आर सेलेक्टेड है तो इनका एस शेप्ड कर्व नहीं बनेगा। The food plants mature and die at the end of rainy season, its population curve is J type. दिखाया मैंने आपको जे टाइप, ऐसे बढ़ेंगे ऐसे कम हो जाएंगे। The population of its predator increase enormously, predator की हम बात ही नहीं कर रहे हैं, आंसर सी होगा, जे शेप्ड कर्व बना। के सेलेक्टेड का एस शेप्ड बन, ठीक है। आगे देखो question number 107, population evolve to maximise their reproductive fitness, जिसको हम डार्विनियन फिटनेस कहते हैं, आर से रिप्रेजेंट करते हैं। जिस भी हैबिटेट में रह रहे हो प्लीज इवॉल्व करो और मैक्सिमम फिटनेस पर आओ, डार्विन ने ऐसा कहा था। population ग्रोथ रेट या जो आर है is inversely related to generation time, ये बिल्कुल ठीक है। जो ऑर्गेनिज्म कम टाइम में बच्चे पैदा करता है, जैसे छोटे छोटे कीड़े मकोड़े हो गए, बहुत जल्दी जल्दी बच्चे, टू टू थ्री वीक्स की साइकिल है इनकी, तो अगर आपका जनरेशन टाइम कम है तो आप ज़्यादा बच्चे पैदा करो। तो ऑफकोर्स अगर आपका आर ज़्यादा है तो आपका जनरेशन टाइम कम होना चाहिए। अगर आपका जनरेशन टाइम ज़्यादा है, जैसे हमारा नौ महीने लग रहे हैं ना, तो कम बच्चे पैदा हो रहे हैं, ज़्यादा टाइम लगता है। और हमारी लाइफ साइकिल्स कितनी बड़ी बड़ी है, पचास साल, अभी एवरेज बोल रही हूँ, सिक्सटी सेवेंटी हंड्रेड ईयर्स। अगर आपका जनरेशन टाइम, लाइफ साइकिल का टाइम बड़ा है तो कम बच्चे पैदा हो, है ना। तो जो ये आर सेलेक्टेड स्पीशीज होती हैं, इन्होंने कहा था आर ज़्यादा ज़्यादा बच्चे पैदा करना, जनरेशन टाइम कम होना चाहिए, इनवर्स रिलेशन है, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है। जैसे हाउस फ्लाई जो घर में मक्खी घूम रही है, है ना, which has a short life span, बच्चे पैदा करके मर मुर जाएगी थोड़े से ही टाइम स्पैन, तो वेरी शॉर्ट लाइफ स्पैन, तो वो ज़्यादा अंडे देती है, ज़्यादा बच्चे पैदा करती है। It could be consider as K selected species, नहीं, इसको आर सेलेक्टेड बोला जाता है, जो कम टाइम में ज़्यादा बच्चे पैदा करे वो आर सेलेक्टेड है, ठीक है। अंडर अ पट, तो ये गलत है बेटा, ये ठीक है, ये ठीक है। फोर्थ देखो, under a particular set of selection pressure organism evolve toward most efficient reproductive strategy. भैया प्लीज, बहुत सिलेक्शन का प्रेशर है तो सबसे एफिशिएंट स्ट्रैटेजी निकाल लो सर्वाइव करने की, ठीक है। Life history trait of organism have evolved in relation to the constraints imposed by biotic and abiotic factor. जैसा उनकी सिचुएशन में कॉन्स्ट्रेंट है वो वैसा ही तो इवॉल्व करेंगे, वैसा इवॉल्व करेंगे। अब उनको देखना पड़ेगा कि हम आर सेलेक्टेड हैं या के सेलेक्टेड हैं। ये भी ठीक है बेटा, तो बस थ्री गलत है। आपसे क्या पूछ रहे हैं, करेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहे हैं ना, तो करेक्ट स्टेटमेंट क्या होगा, ऑल एक्सेप्ट थ्री। आंसर क्या होगा, डी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। आगे देखिए question number 108, I hope आपको चीजें क्लियर होती जा रही हैं। आगे देखो, consider the given statement, recent studies support competition as suggested in Go's competitive exclusion principle. अच्छा जी, Recent studies support competition as suggested in Gosse competitive exclusion. हाँ, बहुत सारी ऐसी रिसेंट स्टडीज हैं जो गोज के उस प्रिंसिपल को प्रूव करती हैं, जिसमें हमने कॉम्पिटिटिव रिलीज पढ़ा था बार्निकल्स वाला, वो आएगा इसमें, ठीक है। अच्छा, Gosse hypothesis says if two species compete for same resource, Gosse क्या कहते थे, सेम रिसोर्स के लिए अगर लड़ाई होगी तो एक एलिमिनेट हो जाएगा, सुपीरियर वाला इंफीरियर को एलिमिनेट करेगा, सही है, सही है। मोर रिसेंट स्टडीज, लेकिन अब जो बहुत रिसेंट स्टडीज आ रही हैं वो ये बता रही हैं कि जो स्पीशीज को कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है वो इवॉल्व करके को एग्जिस्ट करने की कोशिश कर रही है, रिसोर्स पार्टीशनिंग जिसे कहते हैं, ये बात भी ठीक है। Gosse competitive exclusion principle is effective when resources are in excess, नहीं, सिर्फ गोज के प्रिंसिपल की बात करूं तो वो ऐसा मानते थे कि रिसोर्स लिमिटेड है और सेम रिसोर्स के लिए लड़ाई चल रही है, तो ये गलत है बेटा। वन टू थ्री करेक्ट होगा, आंसर ए आएगा, आंसर ए आएगा। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 109, कुछ ऐसे दिक्कत तो नहीं हो रही ना? हाँ ठीक, 109। चलो, which of the following is an example of defence, defence used by plant against its herbivore. Plant को बहुत टेंशन है, भाग भी नहीं सकता कहीं, तो वो बहुत जुगाड़ लगाता है अपने प्रीडेटर, अपने हर्बीवर से खुद को बचाने के लिए। वो कैफीन, टैनिन, क्विनिन बना रहा है। नॉन वुडी टिश्यू क्यों बनाएगा भैया वो? नॉन वुडी टिश्यू से तो हर्बीवर को आसा-, आसानी होगी खाने में, ऐसे परोस के तो नहीं भे-, भेजेगा ना अपने आप को, लो मुझे खा लो, ऐसा वो कुछ नहीं करेगा। हाँ, हेयर्स, थोन, स्पाइंस ठीक है। Hormones like chemical that interfere with insect metamorphosis, insect उसको ना खा पाए, इंसेक्ट का मेटामॉर्फोसिस रुक जाए तो कुछ केमिकल सिक्रीट कर लेगा, कर लेगा। टू नहीं होना चाहिए, टू नहीं होना चाहिए, टू नहीं होना चाहिए, टू नहीं होना चाहिए, डी होगा, डी होगा आंसर। आगे देखें क्वेश्चन नंबर 110, ऐसे करते हैं जल्दी जल्दी सॉल्व। देखो, which of the following formula is used in calculation of growth rate. Growth rate आप कैसे कैलकुलेट करते हैं? Growth rate D N by D T is equal to R into N, R is birth rate minus death rate, है ना। अच्छा, वैसे मुझे ग्रोथ रेट बताना है तो जितना बर्थ हुआ मैं से माइनस कर दूंगी जितने डेथ हुए, तो मुझे पता चल जाएगा इतने नए इंडिविजुअल आए हैं। देखो ग्रोथ रेट क्या है, D N upon D T, तो डी एन मुझे कैसे पता चलेगा कि जितनी भी डेथ्स हुई हैं उनमें से मैं बर्थ्स को माइनस कर दूंगी तो मुझे पता चल जाएगा कितना population में चेंज आया है। अपॉन डी टी मतलब upon a particular time period, है ना। तो मिड ईयर जैसा कुछ नहीं होता कि मैं मिड ईयर में देखने जा रही हूँ, मैं एक यूनिट टाइम लूंगी, एक साल एक महीना जो भी, और उसमें मैं लिखूंगी चेंज कितना आया, वो मुझे कैसे पता चलेगा, birth minus death, death minus birth से नहीं बेटा, हमेशा बर्थ माइनस डेथ। लो 100 लोगों का जन्म हुआ तो मरे कितने, मुझे पता चल जाएगा ग्रोथ हुई है या नहीं हुई। तो it's always birth minus death answer होगा। आगे देखो क्वेश्चन नंबर 111, ये दो एज पिरामिड दिए हुए हैं और आपको देख के बताना है बेटा ये जो ट्रायंगुलर एज पिरामिड बनता है ये ग्रोइंग population या एक्सपैंडिंग population का बनता है, और ये जो अर्न शेप या जो स्पिंडल शेप बनता है ये डिक्लाइनिंग population का बनता है। आप जानते हैं ये बात। आंसर क्या होगा, सी। आंसर क्या होगा, सी, है ना। ये तो हम जानते हैं, शेप से हम पहचानना जानते हैं, और बेल शेप होता तो स्टेबल population, ठीक है, याद रखना उसको, तीन तरीके की होती है। आगे देखो 112, एक छोटू सी मछली है, small fish, get stuck near the bottom of a shark. अब ये इतने एकदम डरावनी बड़ी वाली जो आपके पास है शार्क है, फिन्स हैं उसके पास, है ना यार। एक तो ना अब मेरी तो फिश भी ऐसी बनेगी, बस मैं तुम्हें उसको डराने के लिए ऐसे तीखे तीखे दांत बना देती हूँ। शार्क है, थोड़ा सा डर जाओ तुम इससे, ठीक है, प्रीडेटर है ये। अब इसके नीचे छोटू मछली छुप के चल रही है, इसके नीचे छोटू मछली छुप के चल रही है, इसको पता भी नहीं लग रहा, शार्क को पता भी नहीं चल रहा कि छोटू मछली मेरे नीचे है। It derives its nutrition from it. कैसे? शार्क ने किसी को खाया, वो चूरा चूरा क्रम्स नीचे गिर गई, इसने भी खा लिया, इसका भी जुगाड़ चल गया, ज़्यादा इसको कुछ चाहिए नहीं। इस एसोसिएशन को क्या कहोगे? कमेंसेलिज्म। इसका फायदा हो रहा है शार्क को, नहीं चल रहा, शार्क को फर्क ही नहीं पड़ रहा, इसका फायदा हो रहा है। आंसर क्या होगा बी। ऐसे ना अच्छे कर्म करते रहने चाहिए, किसी का फायदा करते रहो अनजाने, अच्छे कर्म में काउंट होगा वो, बाद में फल मिलेगा। तो आगे देखो क्वेश्चन नंबर 113, coralloid roots of Cycas. ये ना बेटा आ गया आपका <clears throat> नोस्टोक एनाबीना के साथ। क्या रहता है, जो नोस्टोक आपका साइनोबैक्टीरिया है वो एसोसिएशन करता है कोरोलॉइड रूट्स ऑफ साइकस के साथ। नोस्टोक फ्री लिविंग है, उसे अकेला नाइट्रोजन फिक्सेशन करना आता है, अगर उसे एसोसिएशन करना है तो वो साइकस के साथ। तो किसकी बात करें हम? नोस्टोक की। नोस्टोक को अगर कभी भी सिम्बायोटिक एसोसिएशन करना है, देखो मैं म्यूचुअलिज्म बोल रही हूँ इसलिए, नोस्टोक फ्री लिविंग है, उसको फ्री लिविंग अकेले रहकर नाइट्रोजन फिक्सेशन करना बखूबी आता है, पर अगर उसको रिलेशनशिप बनाना है तो वो सिर्फ कोरोलाइड रूट्स ऑफ साइकस के साथ। That is why it's called mutualistic relationship, और कोई नहीं, पार्टनर फिक्स है, आंसर ए है, ठीक है। आगे देखो 114, अच्छा तो वो उसको रहने की जगह देगा साइकस और ये बदले में साइकस को नाइट्रोजन लाकर देगा। आगे देखो 114, चलिए कंपटीशन से क्या होता है? सिम्बायोसिस नहीं, ये तो म्यूचुअलिज्म हो गया ना। तो म्यूटेशन होता है कंपटीशन से नहीं, एक्सटिंक्शन होता है। गोज ने बताया था सेम रिसोर्स के लिए लड़ाई करोगे तो सुपीरियर वाला इंफीरियर वाले को खत्म ही कर देगा, एक्सटिंक्ट कर सकता है, पावर है, बी होगा। आगे देखिए, और इसके साथ हमने खत्म कर लिए सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। बहुत बढ़िया सेट ऑफ क्वेश्चन थे, बहुत बढ़िया प्रैक्टिस हुई, छोटे भी थे बड़े भी थे, पूरा चैप्टर ऑलमोस्ट रिवाइज हो गया। आई होप आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चन करने में मजा आया हो। एग्जाम ड्रिल एज यूजुअल आपका होमवर्क है, वो आपको खुद से करना है। हम अभी यहाँ पे पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर सॉल्व, ओके तो चलो।